जै जिनेंद्र और नमस्कार आप सबका हार्दीक अभिवादन है विर्मती बेन फकिर्चन शाह चरिटेबल ट्रस्ट अनिश्री बद्रेश भाई शाह फांडेशन बती आ सतत पांचमा वर्षे जोज्याती पर्युशन पर्व स्पर्धा हो छे आज आपने तेनी वक्तिरूत पर्व स्पर्धाने माटे बिगा थाया छे मित्रवाब जानों छो के पांच वर्षती आ संस्था द्वारा आपने पर्युशन व्याक्यान माळा करिये छे सुरत्ती थतिया व्याक्यान माळा आवर्षे 22 मी ओगेस्ती शरू थाईने एक विक्सुदी चालना छे जेमा अत्यंत प्रतिष्ठी अने खूब उंडानती जेमने जैन धर्म अने अध्यात्मनी फिलोसोफी नो अभ्यास करिवा छे एवा महानु भावो आपने त्या व्याक्यान माळा मा आवगाना छे ये व्याक्यान माळा पहला नो एक माहोल बने अने जैन फिलोसोफी अंगे ने सवनी समझ विस्तरे एटला माटे आपने परुशन पर्वनी आस्परधाओ करिये छे जे मां बालापथी माडी ने वड़ीलो सुधी विश्यों पर भाग लाई शकेशे आप जानों छो क्यास्परधाओ मा आजे आपने आपने आपक अने ड़ ए बी सी दी तमाम पार्टिसिपंस ने एक साथे सांबलवाना छी अने इनी शरूवात आपने करेशू एक मैं आपको स्पोटलाइट कर रहा हूं आप रुपया समझ लीजिए बाकी सारे पार्टिसिपंस आप भी समझ लीजिए आप जब शुरू करते हैं आपको आपका नाम बताना है आप कौन से ग्रूप में है या बी या सी या डी वह आपको बताना है और कौन से विश्य पर आप बोलने जा रहे हैं वो आपको बताना है आप जानते हैं कि एक ग्रूप के याने अतिशाई का जो ग्रूप है उसमें आपको तिन मिनट के लिए बोलना है तो मैं बिंती करूँगा अतिशाई आपको मैं सेंटर स्टेज कर रहता हूं मैं हट जाता हूं स्क्रीम पर से और आप शुरू कर सकते हैं, यह सदीशने ग्रूपे आपका फॉन इस तरह से रखें कि दिवाल ज्यादा नहीं दिखें, आप ज्यादा दिखें, तैंक यू वेरी माच, आप शुरू कर सकते हैं, मेरा नाम असिशे जहने और मैं गुरूपे से हूँ, और मेरा विशे का नाम है अींशा परमो धर्म, आइंशा परम धर्म का आर्थ हैं, अइंशा चब्से बड़ा धर्म है, यह एक मैय तोकून सिद्धांते भार्तिय धार्मिक परंपर अभिशिष का जैन धर्म हैं, इंद् से का भावनात्मक स्तर पर भी किसी को नुक्सा ना पहुचाने की प्रेणना देता है मात्मा गांदी ने इस सिद्धान को अपने सुतंतरता संग्राम के दोरान व्याप्यक रुप से अपनाया था और इसे राजनीतिक और सामाजी कांदोलन में लागू किया उनका माना था कि आइंसा ना केवल बारी इंसा को रुकने का एक साधन है बलकि यह आत्मशुद्य और शक्ति की खोज का एक मार्ग भी है भारतिय ग्रंतों जैसे महाभारत में भी आइंसा पर्मो धर्न का उलेक बिलता है जहां इससे सर्वोच्च नहितिकता का रुप में प्रस्तूस किया गया है इस प्रकार अइंसा का जिद्धात पानवता के लिए एक महत्तपून माग दक्षर बनता है जो हमें सभी जीवों के पति करूना और सान बुति विक्सित करने की पेंड़ना देता है जैई जी नेंद्र बहुत अच्छे सब्सक्राइब करने जा रही है मैं बोलू मुझे बाहर जाना है ठीक है मुझे रूप आपका नाम बताइए मेरा नाम सुनीता देवीजेन में ग्रूप D से हूँ आपको कितने मिनिट बुलने हैं पता है ना है आपको आप साथ मिनिट तक जा सकती है अब ग्रूप D में है इसलिए आपने जो तैयारी है इसके साब साब कह सकती है और पीस देर गौर आयत को ले लीजिए वो लोग अभी महुआ में है बिलकुल बिलकुल ये अतिशाई के बाद आप देर गौर आयात को मैसेद कर दीजिए उनको इमीजेटली ले लेते हैं आप सुरू कर सकती है मेरा सुनीता देवी जैन है मेरा भी से है जेन धरम के सिध्धान्त में ही विश्वका कल्यान चिपा हुआ है मेरा यहें परफाशीन धर्म हाँ और यह अहिंशा सत्त και और आत्मानी द्रव सिध्धान्त पर अधारित है यह सब अपना क्यों हम स्रीप अपने आपने अपने को सीप व्यक्तिकत रूप से मोक्ट्च्व मार्ग में ही प्रसस्तनिar बल्कि जन कल्यान में भी आ Темகल ये का मतलब सरी रूप से हैंनि मानेशिक रूपक से और बाचेट रूपक से ही से हम जीवों के प्रती करूनार प्रेम की भावना व्यक्ते कर सकते हैं और जैसे सत्य भी एक तरह का सिध्धानत है हमें जेंदर्व में सत्य बोलने का मार्ग बताया गया है सत्य बोलके हम अपने समंधों को भी मजबूत कर सकते हैं सत्य बोलने से हम दूसरों को भी और अपने को भी अपने को भी जो मायाचारी के रूप में जो हम सत्य बोलना चाहते हैं उससे हम बस सकते हैं और अचोरे भी एक इसमें सिध्धान्त है अचोरे मतलब चोरी नहीं करना चोरी का मतलब है कि हम दूसरों की संपत्ति आधिकारों पर अपना अधिकार नहीं जमा सकते हैं इस तरह से हम सामाजी के रूप से अपने आपको प्रसस्ते कर सकते हैं और एक सिध्धान्त और भी है जो अपरिग्रे है अपरिग्रे का मतलब है कि हम जादा भोतिक सामगरी को हम इकठा नहीं करें इससे हमारा मानसिक तनाव बढ़ता है तो हमें अपरिग्रे के माध्धम से बताया गया है कि हमें अपना कम भोतिक बस्तों के माध्धम से हमें आत्मिक सांती को प्रदान करना च इसे में प्रवेशाव्याों करते हैं और अतम तर्ण को जागरत करते हुए हम अंधम्री मोजी अंधमन्द अब और तब दो एक है जिसमें माझग्षां को नीरोथ करके और अपने ॑ अपने जो खाने पिने की दो इसको व्यक्त्य कर सकते हैं जिसमें हम आत्मिक सक्टी को या मांसिक सक्टी को भी जागरित कर सकते हैं और शमता भी एक इसमें बताया गया है समता का मतलब है कि मानसिक संतुलन को बनाई रखना जिससे हमारे जीवन में जो सूख और दुख आते हैं तो उसमें सूख और दुख दोनों में हम अपने मानसिक रूप से हम एक रूप में अपने वीचार को व्यक्ति कर सकते हैं हम घबराए नहीं जब भी दुख आये तो हम घबराए नहीं और सूख आये तो हम ज़्यादा फूले नहीं तो समता रूप में हम अपनी जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं और एक छमा जेन धरम में सबसे बड़ा धरम बताया गया है जिससे हम द्वेस और दूसरों की प्रती देश और भीना को समाप्त कर सकते हैं और और भी जेन धरम में इस तरह से बहुत से सिध्धानत है जिसके माध्धन से हम च्रीब आत्मी जागरन को भी प्रसस्त नहीं कर सकते हैं बलकि ये पूरे विश्व के कल्यान को हम प्रसस्त कर सकते हैं जैजिनेंद्र जैजिनेंद्र और बड़ी अच्छी दरस से आपने सारे सिद्धांतों को समझाने की कोशिश की और देखिए ये अगर बाते हम समझें तो सिर्फ भारत ही नहीं पुरा विश्व उसका लाब ले सकता है और सही विश्व कल्यान जी से वह इसी में आ जाए बहुत अच्छा बहुत अच्छा बेंजी आपने बहुत बहुत अच्छा बताया बद्रेश भाई भी हमारे साथ जुड़ गए है बद्रेश भाई आपको भी बिंति करूंगा कि आप प्रंट पे आजाएए तैंक यू बेरी मच यह पहले पहले पार्टिसिपंट्स थे पहले थे कर दूसरी थी उनके बेटें पहले बोला और बड़ा अच्छा बोला आपने भी अच्छा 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 पर पाटिसिपेट करने के लिए रिक्वेस्ट दीरगाब तैयार है प्राची के नाम से प्राची रेडी प्राची प्लीज प्लीज तो मैं जो लोग पांच-दस मिनिट कर सकते हैं कोई अगर ट्रावेल करके उस वक्त वहां पर ठेर करके हमारे साथ बढ़ना चालता है तो नमस्कार प्रणाम मित्रो आप सर्वेने आजनी वक्तरुत्वस परधामा आप सर्वेन उश्मा बर्यु श्वागत छे आपने पांच मी पर्युशन पुर्वेनी पर्युशन व्याख्यान माडा पुर्वनी इस परधाव मा भाग लई राया छिये अथी बराबर पांच वरस पेला जहरे करोना हतो और जहरे आपने बाहर नता निकली सकता था त्यारे 2020 मा आपने पर्युशन व्याख्यान माडा नी सुभ सरुवात ओनलाइन करी हती अने त्यारे विचार आवयो कि आप अर्युशन व्याख्यान माडा ने वदूने वदू लोक पुरिय बनावा वदूमा वदू लोकों एमा भाग ले एतला माटे शू करी सकाई अने तारे आपनने अमने ख्याला आवयो कि हमें जेविरी ते छेल्ला ते वर्षे 25 वर्ष् अने ओपन सेक्षन मां योजाती हती अने जे बे महिना सुधी डिसाइमबर ने जानिवारी सुधी चाली अने फैबरुआरी नी पंदर मी ये समाप्त थती ती अने एमां दस जेटली लीट्रेचर विभाग निस परदाओ अने दस जेटली कल्चिरल कॉंटेस्ट एम टोट कि रमाईयने है सेमी फाइनल फाइनल थाइए आने अंने जे शूपर स्पीकर अर्था तो जे दरएक भी भाग नियं दर शूपर वीनर बने तेने तमामने उमें प्राईजी इस आपता था कि जे श्यंक्र सुपर श्पीकर पन चाले छे नवेंबड ॡिसेंबर अरे डिसेंबर जानुआरी फैबरुरी मं अने सते सते एक कमरा करतवियाना रूप्रुपे परियुषण प्यख्यां मला नी पहला आप ^^ लाइए छिए पर्युशन पर्वस्परधावूमा डेश विदेश्ति तमांग युपां वय्हा थी भाग ले छे गनिवारयरा जजीज पन बार्ना होई छे परांना होई छे तेँ पर डेश-मी शुपर डिसेंबर जान्युआरी मा सरू था से आज पर्धाव पच्छे पची तरत तारीक 22 मी थी पर्यूशन व्याख्यान माड़ा इतले के चार दिवस पची आजे रविगार था यो गुरुवार पची गुरुवार थी रात्रे शाड़ा आठ कल्ला के पर्यूशन व्याख्यान मा कि सुब सरूवात हमारे महान संत और तिरापंथी आस्था के धर्मगुरू मुख्य धर्मगुरू आचारिय महाश्रमन जी हमें मांगलिक देंगे और उसके बाद पहला प्रवचन उनी के सूस्य स्री वर्धमान स्वामी जी जंबु स्वामी जी के ऊपर पहला लेक्चर रात को शाड़े आठ से शाड़े नौ बजे तक देंगे तो आप जरूर उसमें दाखिल होना शाड़े नो से शाड़े दस बजे से तक हरोच दो लेक्चर होंगे दो घंटे का तो दूसरा लेक्चर लेंगे बहुती जाने माने कथाकार है पंडित है शंत है वो विद्वान स्री भुपेंद्र जी पंडिया जी भुपेंद्र भाई पंडिया जी वो दूसरा लेक्चर देंगे और उसका सब्जेक्ट होंगा स्ट्रेश मैनेजमेंट स्ट्रेश मैनेजमेंट बहुत जरूरी है हमारी जिन्गी में हम अभी एकदम हलके फुलके रहे और हमारा कुछो भी काम करे उसमें एकदम तन्मीन तन्मरिता से और ततपरता से तलीन सासे करे और जिन्गी हमारी खुशाल रहे उसके लिए पहले भुपेंद्र भाई पंडिया ने हमारी यही परियुशन व्याख्यानमाला तीन में एक लेक्चर दिया था उसका नाम थ्या जिन्दगी जिन्दगी का ना जिन्दगी के नाम पे से था कुछ तो ओर लेक्चर तीन लाग से ज्यादा लोगों ने यूटुब पर हमारी कि यूट्यूब पर सुना है यह बहुत बड़ी बात है कि जब तीन से चार लागों के लोगों के बीच में कोई लेक्चर सुना जाता है तो यह इतना जवरजस्त विद्वान व्याख्याता हमारे पहले दिन का एक स्पीकर है सेकंड राउंड में यानिके साड़े नौ से साड़े दस में तो आप जरूर जोइन होजें खास करके आप जब वक्तुत्वस परदा में भाग लेते हो और आपना अच्छा वक्तुत्वा है तो आपको यह व्याख्यान माला किसी भी हालत में आपके बच्चे को आपको उसके बाद होंगे डॉक्टर शेजल सहा फिर शुदीर साथ पदमस्री है पदमस्री डॉक्टर कुमार पाड़ वो तिसरे दिन भाग लेंगे ऐसी आठ दिन के सोला स्पीकर से तो आप शड़े आठ बजे जरूर से इसमें जोईन हो जाईए आपका ये जरूर से अभी हम बात नहीं करेंगे क्योंकि अभी आपको भार जाना है जल्दी है आज त्योर का भी दिन है तो जरूर से हमारी ये सब जो आज किस परदह है वो भी यूटीब पर तो आप जरूर आपको खुद को सुनके आप अपने में क्या सुदार हो सकता है वो देख लेना तो सबको प्रणाम और सबको ओल दबेस्ट बेस्ट बेस्ट ऑफ लक ठैंक्यू ठैंक्यू अरे मच जाई जैनेंद्र नरेश भाई आप चालू कीजिए आगे फिर बाकी बात कभी करेंगे और टाइम तो दोस्तों बद्रेश भाई आप सबनों स्वागत करू आज पर्दा यानि पाशर न वेत्तू अने ए अगाव थैली प्रवरुत्तियों सहीत नी विगतों आपी अपना आजनी इस पर्दा मां आजन वधिये कौन एकदम उतावर मां छे न कौन श पर एक नाम थी जुड़ाया छे प्राची प्राची मेताना नाम थी आप जुड़ाया चे अने ट्रावेल मां खास आपले मां तो भाई ने भाग लेह रहा चे सो दिर्ग आप सुरू करी शाको तमारू नाम दे जो तमारू ग्रूप के जो अने तमारों भी शेक है जो ये दिन निर्नाय को नमाते सरर रहे हैं जैंडरम को मास्तो आप जी बता एए जी नाम की पुझे क्यों क्यों प्यारा रहे और देशिक अखे जैंडरम में स्टाइबा हुआ है अधि पापो में सब्सक्राइए तुमा मांना शमकरना यही जो इंदरों कहलाता है और अब पर को जाना जानके होगे साइंस अब ही जन दो दुसे के विरुद्र में और आखिरका साइंस को ब्रोड़ना वहाँ पर किश्चा कर दो आखिके होगे सामना सामनों जैनी समनी समय साइसारी जाई तर्यों साइसारी जाई इने वारी दिखे आको गाब माने जाई आको गाब माने जाई होट सब करवा करे बिचारा रत्री पोजन पार्टी ये करे बिचारा वची चू श्वास्तर अम्रू पड़े चारे रोडे बिचारा योगान लबनी वाको में जानी प्रवासार में प्रतिकमाण मां इब अधी सोवानी सब्सक्राइब आपड़ा वीरे जे विगनाने आजे एच आती हूँ बगवान माविर नुए ज्ञान इसा में जुट्यू विगनान पुलेकर विश्वा बडर में चल दाओं बड़ी सर्व आपड़ी समय कोहल वर्थाने के बता ने अधाने के घृष्टे के आट बहुत पहले कि अहीं बहुत पहले से ही बाता आई गर और और पीर अमारे साइंस को कि एजिटेशन किजिए जैन गरम के तैए बा संदमा ध्यान की जैन से पहली बॉडी का धियान रहते हैं आखेम अपको ये बताँगा गारभा सें देलाल मायं. ऐंसले सो बैतर टुफ्फिन सट्य सें बैतर कुछिने रहमति भाहतर सें बैतर कुछिने मेस्तलि और हैं. टो प्रवास पर शाईश अरे बाद, कई पाट साड़ा मादे बज़ेश भाई आपना आगरवधिये अनियों मित्र जरुपाई जवाबे उता वर्चे आपने आगरवधिये आयत पन चे जोडेज छे हाँ तो आयत ने पन लई जलो बिलकुल पहला आपनों नाम आपनों विश्वई बताओ ने बोलो ने स्कुल कई छे ते बोलजे हां मेटा है ज़े ती यल्पमार गांगी के मारू नारू महादवधिये मारता दिताने भूलच्वाँ नाई मारी स्कुल्लू नाम कंटिसा इंडरनाशन स्कुल्ट ना वन्दे गुरु वरं वन्दे मुनी वरं माता पीता के समान सभी बड़ों को मेरा साधर जयजी नेंद्र ये तो सच है अची भगवान है है मगर फिर भी अंजान जर्टी ते रूपमाबाद अच्वी धासाँ की तैने चोने तैने मैं अच्वी माता चीच्टा के मारे मुझा को में त्या लुकर तुमों रह्तों खोड़ी तो आ तुए यहां पड़े होको जो तुद्भी बिर्टा रहेगी उन्टी लिए असे मार्टी भी बोई पारेगी वानी में रिजा है चट्र उन्टे है चडीर मेरा है जान रूपमी तो तुद्भी रख सीच्टा के नर्ग पूमे होता है तुमें चोटी भी तुद्भी फ़ाइस को फूपर देगी तुमें चोटी भी पारेगी तु cereal के गोई लूपमी तुद्भी ये. इसलिए हमारे बाता पितारक्स ने पकता है हमारा बीक्म वानुग का बनुगर न头 हम इवको पास्थायों की सरा के नहीं करण सेंगें झादर कर नुछी लुक्त। वाँ बहुत शुंदर अब उत कर दो अब अबड़ा आधा कुप सुराऊ अधर दुरुवा शाह बोली शाकेचा अधा सब्सक्राइब हुँ बोलू? तर हुब बोलू? तर आये शुए नहीं, जे साथे छे तेमने दाईलोने पेला, हाँ, दुरुवाशा? हाँ, से प्रणाम मारू नाम दुरुवाशा छे हुँ सुरत थी छुँ अने हुँ गुरुप ए थी छुँ अने, आजे हुँ मारा आदेश इवा बगवाशी मावीर नि वाग्त परिश सत्यकुणमा जनमेला अने, माता, त्रिश्ला अने, पिताना, आजगawayु लारा मारा मावीर नु जनमा थजै त्यारे, इद्र माराजानू सीहासन कम कमपन थज्यू अने जारे इंद्र माराजाय पोताना आग्नान बढ़े जोईू। त्यारे अर्प्यंत उमांपूर्वक प्रभुने तेडवा अने तेम्न जण्मा बिशेग करवा मेरु शिखरे पजार्या। त्यारे इंद्र माराजाने शंकाने दूर करवा माटे प्रभु ए मात्र पोताना अंगू ठाती समस्त मेरु शिखरे ने कमपावी दिदो। आचे मारा आदश भग्वान श्री मावीर नू अजोर सामत्य। एतले चतो कैवाई छे आगी इर्नती मावीर छे। प्रभु मावेर नू आगणनू जीवन काड़ जोईये तो मनने अत्यांत खोशी, सजबा अने जीवो प्रतिक करूँ अने लागनी थाई छे। प्रतिक वच्चे बोले खे। विचारतो खरा मारा भगवान ना मनमा केतलो मोटो करूणाना सम्भूद्र अशे के जारे तिनने कानमा खिला ठोकाई छेने। त्यारे मनमा एकक जवात्र में चे। आजे मारी जडे थई रहिंचे। विम्मारा भुचकाणना कर्मुनु फर्ण छे। आमा भुवणन कोईय जवात नसी। आवी करूणा बत्तावीने भगवान मावीरे आपना जीवत जीवोने जीवन जीवान नवो द्रश्टिकोन आप्यों छे। जारे भगवान मावीरने चेंड कोश्यों ना करडे छे। त्यारे पोताने अतीशल वडे तथा पोतारी शमापनानी भावन वडे। शांत करवावाना मारा भगवान सी मावीरना घुनला गावा बेर्सू तो कदाचा त्रोण मिली तो बहुँ जोची परशे। इतले हुमारी वाद एक स्तुती गाईने पुरी करिश। गीरू आगुनों तरा केटला गुन सागरों ओच्छा पड़े रूपला बन्यां तरू केटलू रूप सागरों पाच्छा पड़े सामच्य के वो जोड़े छे सहुशक्तियों जाकी पड़े तारा गुना नुवाद मा माशार दा पाच्छी पड़े सामच्छो दारा गुना नुवाद मामा सार्द माशार दा पाच्छी पड़े जाए जी नेंदा। जाए जी नेंदा दुवा तमयं बहूच संदर प्रस्तूति करी। बहुश अरा घुर्वण। ईक्सेलं..you are the best बहुश वया माप बुलना रहाता ह wur spr liksom perfect। मने स्पष्ट कर जो जो अपने बद्दा ने चांबड़वा जा गया छे तर हूं बोली लो पहला तनाई चालो अपने अमांत्र नापिश आप आपनु नाम केजो स्कूल नू नाम केजो विशाई बखेजो अने पची शरू कर जो प्लीस हूं तनाई शा श्री श्री रविशंकर विद्या मंदिर स्कूल मा भणू छू आठमा धौरण मा एट स्टांडर मा अना मारो विशाई जे मारा आदर्ष भगवाल मावेच अरे वा सरस आप शरू करू आजी आदर्ष इटले के रोल मॉडल एक एवी वस्तू जे तमारा भव प्रणाम जैजी नेंद्रा आजे हूं तनेशा तमारा सवनी समक्ष मारा आदर्ष भगवान मावीर केम अने भगवान मावीर विशा कई क्यवा मांगो छू जेमना परम पवित्र शाषन में होवानू आपने सवने सवभागे मढ़ियो छे जेमना अक्खो जीवना जेक आदर्ष रुपे अथु जेमना जीवन म दया, करुणा, जीव में जिव मेंत्री जेवा अनक्ई अनक्ई खुणो भरेला हता कर्मतमा मावीर देव पर्मात्मा महावेरनों आख्खो जीवाना जेक आदर स्वरू पतु एने दुन्याने जीवाना घणा घणा द्रश्टी गोणा आपया छे कर्मा कोईना छोडता नाथी चाये तिर्थांकर है कि सामाने मनुष्या पर्मात्मा भुदकार महाजे कुडमत करेला मरेचीना भवमा इमने सत्य विश्मा तिर्थांकरना भवमा अभ्यास्ती दिवस्चो दि देवानन्दा मातानी कुक्षीमा रहु कडिवातु आना थी पर्मात्मा पोताना जीवन द्रष्टांतो द्वरा संदेश आपे छे कर्मो नोचे नियाई सनातन आप्यो तेवू उमर्शे जेवा कर्मो कर्षो एउच भोगवशो माटने परमात्मा कहेचे हमेशा सारा कर्मों करो कोईने दूख के पीडा ना पहुचाडो मन्थी होई वचंधी होई के काया थी होई परमात्मा नी करूणा परमात्मानो संभाव परमात्मानी संभाव तो इटलो जबर्दस्त हतो के इमने जेटला उपसर्वो थाया, चाहे चंड कोशिक नो डन्सको, गोश्याडाने तेजोलेशिया मारवानुको, के गोवाडो एकांड मा खिला ठोक्यानुको, पर्मात्मा एने संभावती सहन करेचे, अने आपनने एककत संदेश्वा आपने छे, के जो आजे दुख थई पर्मात्मानी करूना, एनी तो वातज क्या करू, पोताना उपर अपकार करवा वड़, एवो संगम देव, जेने छच्छ मैना सुधी पर्मात्मा उपर घोर उपसर्वो करिया आता, पड़ आ संगम कदी तरी नहीं सके, एना माटे पर्मात्मानी आखमाती आशु आवी ग करूना भी जे क्या जोवा मड़े, पोताना अपकारी उपर पन एटलो बदी करूना क्या आखमा आशु आवी जे, पर्मात्मा मावीर एक आदर स्वरुप तो छेज, ताते साते अगर जो इनना आदर स्वरुप मानी ने, आपने इनना पगले पगले चालवा मांडे ने, आपने तरी जशे, इंद्रभूती गवतम, जे पोते पर्मात्मा करता उच्ची एजना आता, पर्मात्मा करता मिठ्यात भी आता, पन एक पर्मात्मा ने जे वईशाक सुदग्यार से जीवन समर पन करी काडियो, इननी मोक्षनी यात्रा नक्की जईज, बस हे प्रभू, ह भव घुतम बनी जाओ, अने एज गौतम नहीं जेम आता, पगले पगले चालीने अन्ते मारो मोक्ष थाए, छले छले बढ़ इटलू और माँच्छ कि राम गये नाम का आधार रे गया प्रुष्ण गये गिता का सार रे गया जाते तो बहुत लोग है प्रभु वीर गये अनन्त अनन्त गुणों का भंडार रे गया आजे जे में तमने काई कईू एतो मात्र समुद्र माती बिंदू समान छे आना करता अनन्त गुणों पर्मात्माना भरेला छे पस ये अनन्त गुणों माती कदा चेक बे गुणों पन अपड़े जीवन मा उत्तार सुना अपड़ो आबव अने परभव सुद्री जसे छेले आ गुणों न अनुकरन द्वारा मने अक्षय अव्याबाद सुखनी प्राक्ति जए एत पर्मात्माने प्रार्थ ने शीनाग ना विरूत कई बोलाई वाए तो मिच्छा मी दुखणा प्राणानू वाँ शरस प्रस्तूति एक्सेलांट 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 बेटा अगरव अत्यारे जेलों को महुआ टूर्ना पिला प्रावास माचे अमाना कोई होई तो कही दो के जेती इमनी सफर अगरव अधी सके शर्या तमें कहता था गईकालनी वाद करता था तमें शर्या आरिव देर अत्यारे नहों तो दिवियम आप तही आरशो बिटा अगर्ट इवियम आपने स्पोटलाइट करी रह शो अन्या लोकों ना घरमा थी आवाज आवी रहो चे कुपया शांती जाड़वो शर्या तमें तयार रहे जो दिवियम पच्छे में अपना मंत्रा नापीश हूँ अपनो अपनो नाम अपनो विशय बतावे ने शरुवार्ट करिश्या अपनो दिवियम धारिवाल मैं कन्ना टके डावंगिरे में रहता हूँ मेरे स्कूल का नाम जेन विद्याले है सबसे पहले मैं अपनी प्रतम गुरु मेरी मम्मी को मैं प्रणाम करता हूँ और मेरे भुवमार सबको मैं वंदन करता हूँ और आप सभी को मिरा प्रणाम आज मैं उस गुरु के बारे में मोलना चाता हूँ जिनने मुझे परमात्मा तक पहुचाने का रस्ता दिखाया है गुरु प्रकाश का वह स्तम्भे जो अमारा मार्ग प्रकाशित करता है बारत्य संस्कृती में गुरु के स्तान इश्वर से भी उचा माना जाता है गुरु के बीना हमारा जीवन की कल्पना अधूरी है इसलिए होते है जिसके जीवन में गुरु नहीं उसका जीवन चुरु नहीं जो अंदकर मिटाता है प्रकाश देता है वो है गुरु जो दोनों में पर्ट सिफ कितना है कि समुन्द की गेरे में इंसान डूब जाता है और गूरू की गेरे में इंसान तिर जाता है जाने क्या है पास गूरू के लोग दोड़कर आते है जो आते है पास गूरू के वह सब कुछ पा जाते है जो आते हैं पास कुरकेट वह सब कुछ पाज आते हैं दुन्या में 2G, 3G और 4G आ गए हैं बविश्य में 5G, 6G और न जाने कितने जी आएंगे पर याद अखना हमारा जीवन माता जी, पीता जी और गुरु जी की बीना सफल नहीं होगा इंग्लिश में गुरु के चार अलपा बैटे, G यानि गूट सेंग, अच्ची सोच देने वाले, U यानि अंडरस्टेंडिंग, अच्ची समस देने वाले, R यानि रिबॉन, अच्चे संसकारों को देने वाले हैं यानि यूनन, संग एकता को शक्ती देने वाले हैं, गूरु दुन्या का वहत आता है, जो हमारे जीवन को संबरता है और नए जिशाओ और दुष्टी देता है शरी का निमान तो मारकी कुक्ष होता है, और जीवन का निमान तो सद्दूर के चन्ण में से होता है इसलिए ग्याने भगुन कहते है स्वाज़म परिजन रूज़ा तो कोई बात ने किन्तु अगर गुरू रूड़ जा है उन्हें किसी भी किमत पर राजी कर लेना किसे जिससे गुरू तूड़ जाते है उसे प्रभू भी रूड़ जाते है गुरू एक खुश्बू है जिससे तारा जाम महक उठता है गुरू एक रौष्णी है जो स्रैम चल का दूश्रों को रौष्णी रहता है गुरू एक दुआ है जो सिजबा सरचाया रहती है गुरु एक राहा है जो सिधा मुक्ष मंजिल पर रह जाती है इसलिए आज में अपने गुरु की बारे मैं कुछ कहना जाता हूँ गुरु मेरे दीपक इतन में उनका बाती हूँ गुरु मेरे राखी है तो मैं उनकी डोर हूँ गुरु मेरे बादल है तो मैं उनका बून दू गुरु मेरी चाय है तो मैं उनकी पड़चाई हो गुरु मेरा पेड़ है तो मैं उनकी डाली हो इसलिए ग्यारी बगवन केते है पानी की बीना नदी बेकार अधिती की बीना आंगन बेकार प्रेम के बिना परिवर बेकार, इसलिए जीवन में गुरुना होता जीवन ही बेकार, एक फुल, दो फुल, गुरुजी अमारे वंडर्फुल, एक फुल, दो फुल, गुरुजी अमारे वंडर्फुल, एक फुल, दो फुल, गुरुजी अमारे वंडर्फुल, जै आधिना वेरी गुड शार्य और कॉन था शार्य अगर आप गुड दिवियम काई स्कुल माति पोईलो बेटा जरे करना था कि नामना राज्य माति आवेशिए ओह ओह ओहा और वाद तोरहन बी इस्टांडर्ड बेटा प्राइमरी स्कूल्स होती है वो स्टांडर्ड से बारह वाले जो है वो भी में है शारी अगर आप तैयार है तो भी की जिन्ता मत किजिए आप शुरू कर सकते हैं शारी अर्यू दैर आयूश कुमार आप तैयार शो आठीक है तैयार है सब्सक्राइब ग्रेट वह आपने स्पोटलाइट करी रहा शूंद प्लीज वेट कर जो कर दो अलो आप फिर से बताइए आयुश कुमार दोशी है आप ग्रूप सी में से आप ग्रूप सी में है कौन सी कॉलेज से है सर नव्यू गार्स कॉलेज सूरत कोई बात नहीं मेरे स्पीच का टाइटल बर निंग क्वेस्टन ऑफ दे वाल्ड जैन फिलोसोफिंट बोलो सा पलीज सुरूप हुरू करिश सको फ्लीज दो कॉंसेट वप दे बंदें निक्वेस्टन अब्द बीड फ्रेमवर्ग्स करह रोड हुड हो जानी कि today What I这 एसस्थ ए जार्षी और चॉड रहिए्टिन, सिर्छ अगल, आप धौसराोज, क्था बाट , रिज Rebecca wirklich और यारोडी और रिपम, उल सिर्छ यारे की और ओ चाति अगड, क्ट आप and social justice. And fifth, ecological, questions about the relationship between human and the natural world. According to Jain philosophy, metaphysics, Jainim s understanding of the nature of reality, including the concept of jiv, yannik kārmā, and karma. Second, Espíritology. क सर्थ जानिम्स इरि लग्डेचिए श्रारिफ़ कि शुर्ण सहार्ट सब्स्탁रोइ। ध्रीटिंज जानिम्स इ मॉरल्स बिनल्स नक्eten रिंजिर्ण चार्जर्थ कर आशे दीख आचीज फिलोसोफिल प्रॉपितिस जानि bizim Black Ambos कैन्तिक टीजख स्ब्रावस्य मुटन। चूर अ 성्वेटिोliches। नाईशिटागाथ ऍार्णी से और छंछे कि रूसोफित सीजाटिसे ौपनी सिफ्विल श्यागकी श्यास हमेर बवाला को इंदिता understandů the nature of reality and truth. Second, offer канал secular ago through its ethical purpose. third, exploring the meanings and purposes of life through its spiritual teachings. Fourth, addressing social and ecological concerns through its emphasis on nonviolence and incrementance. By examining the interactions of one question of the world and Zayn philosophy one can give us a deeper understanding of the complex issue facing humanity and discover practical wisdom for the negative life's changes. One of the most fundamental questions plugging humanity is the nature of reality. Jain philosophy addresses this comment through the concept of anacanthvas or the many-sideness of the truth. This doctrine posits that reality is manufactured and can be understood from the various perspectives each valid in its own right. This approach fosters tolerance, acceptance, and empathy, encouraging individuals to consider desirable viewpoints and challenges of their base on faith. Jain philosophy is an ancient Indian spiritual tradition that offers insight and answer to this bonding question. Jainism is a rich and complex state of empathizing. By exploring Jain philosophy, one can gain a deeper understanding of the world's bonding questions and discover practical wisdom for negative life's changes. In conclusion, Jain philosophy provides profound insights into the bonding questions of the world. It emphasizes on tolerance, self-control, and nonviolence offers a relationship of the personal transformation. In the 21st century, if the world navigates the complexities of the wisdom of Jainism, it can serve as a guiding light, illuminating the path toward a brighter, more competitive experience. Thank you. I am so happy that Ayush Kumar Doshi is from Nagiuk College Surat and giving these wonderful ideas. Congratulations. Well done. Thank you, sir. We shall be switching over to the next participant. And that is Shauria. Shauria, are you there again? Shauria, you can please start. आप आराम से बैठ जाए आराम से और रिलेक्स रहिए हम आपको सुनने के लिए ही आए है जी या शॉर्य बोलो स्टमार्क स्कूल 10 स्टांडर्ड राइट मैं सर स्पीच हिंदी में हाँ जी बिलकुल बताएए जी इस सिद्धत्व की यात्रा करने वाले सभी भावी सिद्धों से मेरा निवेदन है कि मंगला चरन हे तु अपने हाथ जोड लेवे एवं अपने आखे बन कर लेवे नामो सिद्धान नामो सिद्धान नामो वजायान नामो लोए सवसाहोणं नमह श्रीवर्द मानाय निर्टूत कलिला आत्मने सालो का नाम प्रिलो का नाम यद वेद्ध्यादर पणायते तो आज का मेरा विशय है नमोकार मंत्र की महंता आज हम सभी जैने यह जानेंगे कि यह जो नमोकार मंत्र है उसकी महंता क्या है तो हम इस विशय को शांती पूर्वक समझते हैं नमोकार मंत्र एक बहुत ही उदार और श्रेष्ट मंत्र है जिसका वर्णन माविर स्वामी ने सास्त्र में भी किया है अराम से सोच के बोलो नो प्रॉब्लिम यस सर इसके बाद बोलो तो चलेगा नहीं नहीं आप तो शुरू कर चुका है आपका मार्किंग शुरू हो चुका है आप आराम से आपके लिए उपर आए थोड़ा और सोचे और बताइए यह जी सरु आप तो शौर यह है आप खरी सकते हैं स्था स берेंेर मंनों खाँ सत्यक्तिंगे लगवें तो शौर्वन में ःप 높़ी चुक्तिंगा शिद्धत्व की आत्रा करने वाले सबी भावी सिद्धों से मेरा निवेदन है कि मंगला चरण है तो अपने हाथ जोड लेवे एवां अपने आखे बंद कर लेवे आपके विश्य के उपर आपको जो बताना है वो बताई आप उसको कंक्लूड कीजिए आपकी स्पीच को जी सर नमोकार मंत्र एक बहुती उदार और श्रेष्ट मंत्र है नमोकार मंत्र बहुती उदार और श्रेष्ट मंत्र जिसे पढ़ने से सागर का पापनस्ट होता है जिसका एक पद का उच्चारण करने से पचास सागर का पापनस्ट हो जाता है तो और यह अगरे आपको सुना और बता रहे थे कोई कि नेक्स्ट कैनाइट एक आपका वीडियो अन कीजी नेक्स पार्टिसिपंट जो आना चाहते है कुरुपे आपका वीडियो अन कीजी ताकि हम आपको देख पाएं कौन बोलना चाहता है मैं नहीं समझ पाता हूं संतोस जी अकर आप बोलना चाहती है तो आप बताईए प्लीज आपके बारे में बताईए और शुरू कीजिए आपका पूरा नाम है संतोस को रडिया ठीक है और मेरा टॉपिक है अप आप याना ओपन सेक्शन से आप है ना हां हां अन्य मारून आपका विश्य बताईए अब अब जाइए अब आपके विश्य बताऊं अब आपके मारे मन जाइन हो इतले ले प्लीज टार्ट वो लिए अब प्ली अमे पंदल में फनी इंचे बिल्डिंग मां बदा भेगा थे ने दवच फरकावा मां बदा पड़ोशी नॉर्मल वात करता था वात वात मां एक पड़ोशी ए की दू के मारा गरे याल नानी उंदर डी आवी गईश्य उत्तों हैरान थे गईश्य तो बीजा पड़ आवेच हेल आवीने मुखी दे एटले उंदरनु काम पती जाये तो पच्छी सर कोईने ना जानोई तो कई दो के एक इलेक्ट्रिक स्लेट निकडी छे जे आपड़ी टाइल्स पर लगाई देवामा आवे अन्ने एना पर कईक गोड के अथानु मुखवामा आवे अन्ने जन जनाती आवी जाये अन्य लोको आवी सल्टा एक सिसेकेंड मा आपी दे तो मारे मंन जाइन हुउ आजे एक अंपारी चे एक जीवर्ण करत अन्य elegant तरफभ तो जो तुन न休 अपने फक्त उंदर पर दयान थी आवती जहीन होगु इटले जह सला आपनार व्यक्तिनू सूथ हसे ने एना हीत माटे पंचिंता करना छे पच्छी जहीन मतलब के आज अत्यारे लोको डॉक्टर जहीन होगु आप़े जहे वैला उठो वैला सुई जाओ रात्रे वैला जमी चालो तम्हें उकालेलू पाणी पीवो आ करो ते करो तो जहीन होगु एक अंदर रज एक डॉक्टर शे जहीन ना धर्मा माँ बदू छुपाएलू छे नू नियामी थारियाज एक है छे कि तमने डॉक्टर नी जरूर जना पड़े तो जहीन होगु एटले एक वैग्नान वह बैजळानिकों ने जनान आप टूस oppos moeten चर्ण चे के जायन महातमा ओच्छे जे भरड़ती खरहरा सूरत माने बदे गर्मी पड़े गर्मी माँ भर्ड़ते मँ आ जहीनों इसी पंखा वगर रहे शे तो आज he jain enhanced छे-जनना अना देखाता लाए अन्हाट रे घर्वपात माटे नवा नवा साधन निकड़ा छे होटल वीषोट जितला पापना साधन वद्तत जाई चे वद्तत जाई चे तो माँ अने एक बाजू जहीन छे के जहीन लोको और विजी दिसामा दोड़ी रहा छे के जहां लोकोंने तमें जीव बचावा माटे सू प्रयतन ये लोको एक एक जीव चोड़ा वा माटे रोजना मैसेज रोजना नवा-नवा सौंग रोजना एवा प्रवच या ने वी स्पीच के तमें एक एक जीव प्रत्य करोना लाओ तो मारर मन जहीन हुँ एकले सर्व जिवनी रक्सा करनार एक रख्षक चे defined बस हूं एकलो च कई जहीन अधिते मारा माटे अहो अहो और ने मारा माटे खूब भट्रू अभीमान छे उत खेत यहां आपनों नाम को वह एटले नहीं कि खाला हो से शुदा बेन पुरुए प्रों ओनों लुड़ू हाँ आप आपनों वीडियो आप करो प्लीज लिखिता त्यार पशिया रहे हैं वीडियो आप शिता आर्यों तुदैर तमें साम्ड़ शोने सुदा बेन पुरुए फ्रम हवाई होनो लुड़ू कि टला वागासा थ्यार थ्या है शोट याचे सवाच्छा सब्सक्राइब आप वाइकी की वाइकी की बीच्पल लुड़ू नहीं, नहींडेब है केपल लिटीवर, कपल लिएन के कल लिएन अच्छा राइट, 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 राइट तुदबन आपना विडियोज ना सिग्नल हचे आफिरा है तरद चरू करीदाई श Неए तरह पोरा था तंस्थीमा की सीग्नल पुरा ना थाई जाई प्लीज टेक कैर ओके मारू नाम सुधा बेन पुरोई चे होनो लो लितो चु अने मारू आचुन विशाई चे जैनना सिद्धान तोमा जगतनू कलनाल रहेलू चे तो शर्वात करू अवे साथ्य अहिंसा चोरिन कर वीवन चोतुन वसंगर हूँ ब्रह्मचर्यने चाते महिनत कोई अले ना अपडावू अभयस्वदेशे जात पातने सर्वधर्म सर खागानवा अग्यार अद्रद महात कोट दडडनेश्टाय थी अचरवा हावे अत्रु जो पाडवामा आवे तो जेवतना दरे जीवो नुकल्लियान अच्छे अत्रु बोलू तो है चाली शकेम चे अपना आपनाने रिस्तार्ती समच्छू के जैन धर्म मा अहिंसा नो भाया उपर जैन धर्म रहलो चे हवे अपन नेम थास्य के अहिंसा तो बदा दर्म सिख वाड़ेछे पन सावती पेला जुना मा जुनो जो दर्म होई तो ये अहिंसा ना पाया वर पर तकेलो चे जयन धर्म जूनों काई रिते छे एपणा प्रेस्ता मज्ये पूरणवमा रुगवेदमा ग्रामन ग्रंथोमा जयन धर्मना किर्थनकोना नाम अपने वांच्वा मले छे एट बटावे छे कर जयन धर्म केटलों जूनों छे बीजु के मठुरानी टेकरी उपर जारे खोतकाम करवा मा आएवू त्यारे जयन मंदीरो औने जयन पुस्तको मडे आवा अटले आवकर ती साबित थाई छे के जयन धर्मक एटलों जूनों छे जाइन एक ले सु एटेल आपने समन्थू जाइन शब्दा जीन उपर्थी बनवा मावेलो छे जीन एक ले इंग्रेयन जीते ए जाइन जाइन मात एउ न थी के लूंगरी कांडा लसन ना खावा गरम पाणे उकाड़े वा करू ते करू एटला मात एट्त सुमित न थी दे ए बहु एनी व्याख्या बहु उम्दाने मोटी छे आपने कोई प्रत्रते प्षामानी भावना राखे उदारता राखे कोई नू बहुत आरोंखे आजे ज्यारे जगताको हींसाना बम मपर बेठु छे क्या हींसा फार्शा भाड़ ना थी क्यारे सोन थास्त्या क्या ए खबर ना थी त्यारे जायन धर्मानी खरे कर चरूरी आछे उव समझायावेचे माताई जयन धर्मानी अगत्यादा आरीते छे बीजो के जयन धर्मामा क्षामानो गुण पण बदारे पहवा मायोचे क्षामा करवार थी आत्मा पर मेल चरतो नोती दोशोती बची सकाई छे अने एक विजाप्रत्य भात्रुभावना टकी रे छे अत्याद आरे आ समय माँ खरेखर जरूरी चे देश वचे व्यक्ती व्यक्ती वचे जे अके आत्र जड़ुवदी रईचे पात्रुभाव क्यां देखा तो नोती पन जयन धर्मा पाड़वामा जयन दा सिद्धान तो सम्झे तो जोक्रस्ति जीवन माशांती आवे मात्र एउन नती के जैन पुल मां जन में एज जैन ची एउन नती जैन एक आत्मानो धर्म छे एक पशुपन ज्यारे अहिन सा छोड़ी गे छे ने तो एपन जैन गणाई छे एल्ला आद्रश्टे जैन नीमा हत्वता खूब छे भायचारोग धर्मों होई कि आपने देश्ट स्थान नती माते जैन ना सिद्धान तोचे अहीं सा अस्पृष्यता अहीं सा चोरी अपरिहार्य अबटाई ग्रून ने अपना वार्ती जैन बनी शकाईचे मात्र जा कांडाल असन ना खावती जैन कोई नती थाई सकतु आने आजे जगतमा बद्धे जैन फुड नी बोल जीवनी नाना मा ख्षुक्समा सुक्षमा जीवनी हानी न था एनुँ खास त्यान रखवामा विश्ये माटे जैन फुर्नी बोल बाला वधारेच्छे एटले जैन नू श्तिद्धान तो मात्र अपने अपना सुने तो जगत नुकल्यान चोक स्चे एमा कोई संकाने स्था तो झाहिए जेनेंद्रा शुदावेन प्रणाम आपने प्रणाम है कूप सरस्री थे आवां याननों मार्क छे आप जोई शक्किये के युणो ना जे सिद्धनतों छे के मात्मा गंदी ने सिद्धनतों छे ते पर इनी साथे पुरे पुरा मेच थाई छे खुब धर जी आपार आपर शर्दें बेन होनो लुलुमा केटला कुटुम बो रहे छे अमारे सर एकले गुजर बतार कुटुम जे हुँ सारी भावना अमारे लोको वच्चे छे एक बीचाना सुख दुख लाए जगतना एक स्वर्गमा तमें रोछो स्वर्गमा इतनू सरस्चे राइच बहु सरस्चे मारा बाबाने कैलिफोनियाम सर्विस मोड़ती ती पर हमने आज जग्या छोड़ इतना सर्वपने कि दूख सब्सक्राइजिंडू एक बार आश्चा स्वर्गमा इतनू श्री चेए जारे यारान नटी जग्ति सक्ति ही धाग्यान अपड़ाय जाए नेक्तित लुट में एक विश्वमानाव नहीं हो नहीं नहीं विश्वमानाव नेक्ति आज़मा कुए आपने प्रणाम सुधा बेन थेंक्यो वेरी मत पर जॉइनिंग अपने प्राफ्टावने प्रणावने प्रनावने ने नमस्कार ने जैनेंटर जैजी निंदर हाँ जी अलोग जी दिक्षिता बेटे को लेने के बाद आपको राये तो चलेगे से हाँ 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 चलेगे से So nice of you sir दिक्षिता बेटा आप आपनो उपनो उसे सेंटर स्टेज करी रे रहे रहे हैं दिक ना तमारा विशे तमारा विशही विशे बोली ने पच्छी आप सरू करीशको। ग्रूप C छे अने मारवाज उन्वक्तव्यन विश्य कॉन्वेंट कल्चर अने भनतर पर छे शेना स्टाट प्लीस स्टाट अच्छ अने मारवंदन वार हजार अवाशी प्रभु वीर ने मारवंदन वार हजार नमो नमो मुदक्षिता दे मरररी कॉन्वेंट शिक्षन, कॉन्वेंट कल्चर अने भनतर पर मारा वीचारो प्रस्तुत करूँछू कॉन्वेंट शब्द एक अंग्रिजी शब्द छे जेना अर्थ गूगल अनुसार एक एवी शाला अथवा को येवो समाज के जे पोताना संस्कारो अथवा पोतानी संस्क्रूती बालकोंने शिख्युए छे परन्तु मारा में तनुसार कोन्वेंटेट ले आश्रम मठ के जियां दरेक बालक ने पोताना संस्कारो नो सिंचन पोतानी संस्क्रूती नो संवर्धन करवानी सला आपामावे जियां दरेक बालक मा संस्कारो नो सिंचन करवामावे परन्तु आजे के वो समय चे पांच वरश नो पप्पू पोता नाम एक जेन साधू ने कहे चे के अंकल तमें डिनर माटे आवी जो मारा डेड तमने बोलावे चे हाँ आचे आपणी वास्तविक्ता आचे आपणी वर्तमाननों समय आजे अंग्रेजी भनतरनों शिक्षाननों महत्व वत्तु जाये चे दर्मगुरुओने के विरिते संबोध वाजो ये तेकदाच बालको भूली चुक्किया चे तो एना माटे जरूरी एक वस्तु बने चे आपणी आपणा बालको नीच ते करहे वु भंतर tonnes गरेव हउव कंतर आपई के जना थी बालक पुताना संस्कार संस्क्रुथने जाने पूताना मुल्यों ने समझे आजी आपनों वर्तिमान जर्जरीत थाई गईुचे, आ वर्तिमाने तंदूरस्त बनावा माटे, दर्येक धर्म ये भीजा धर्मन आदत करवो जरूरी चे, अनि दर्येक संस्कुरूती ये भीजी संस्कुरूती ने आवकारवानी जरूर चे, अया मनेैं जो backwards गारी घर्मने पाचल खेचवा उपर जही रहाँचे तो मारा मतनू सार आवस्तु कोई भणतर सुचवतू नथी कोई संस्कार सुचवतू तो आपड़े जो ये के भणतर आज उनू भणतर गयाँचे पेलाना समय माजे आश्रम शाडाव मा वित्यारतियोनेचे संस्कारों नू सिंचन तर केलावणी एटले भणतर कई शकाया आपड़े शिक्षन प्लस आदर्श प्लस आपड़ा संस्कारों तो आव माई भणतर आपन ने शू कहे चे भणतर जो आपडे विद्यारतियों मां केलावनी केलावी होई तो पर नोवाज आपड़े सांबलू ओपर जे आपड़ा गा मनुष्य ना रदै भुत्तियन इंद्रियोनी स्वामी नीचु कळाहने हुन्नर मारा बे हाथ चे। जग दंबाचु जगेत दात्रीचु मारी उपास न करनार कोई नो ओशी आड़ो नहीं रहे अने आजे आपने पस्टी मी संस्रुती ने पाचाल कदा जेटला बदा खोवाई गया ची है कि आजे आपने सव ओशी आड़ा बनी गया ची है अरे आतो एक केडवनी चे कि जे शक्ति थी मुक्ती सुधी पहुच्वानी वाती चे भणतर एक एवी शक्ती चे कि जे आपने मुक्ती सुधी लई जे शके चे आपना आदर्शो एक एवी शक्ती चे जे आपने एक मुक्ती सुधी लई जे शके चे अरे शिक्षन तो ओकात वह जूपन समय चे जागवानू अगर वधवानू तो जवेर चंद मेगाने नानी एवी रचिना प्रस्तूत करूँ छू सब्सक्राइब नानी नानी तो माफ कर जो दिख्षिता था में खूप सरस बोल्या तो करता होईशे त्यार हमने बदार गम्तू होईशे अनने तमें भावी शिक्षक तरीके बीएड नी विद्यारती नीचुते बावी शिक्षक तरीके सब्सक्राइब नानी विद्यारती ने कलियाननों मार्क शिखाव शो खूब सरस ब्सक्राइब या सो हैपी तो आपने सांब्ड़ा दिख्षिता विन ने तमें जुओ के किटली सरस वाद तो इमने करी अलोग जी आप तैयार है सर आ जी सर मैं आपको सेंटर स्टेज कर रह सब्सक्राइब तो इस तरह से सेट कीजिए कि हम आपको पुड़े तरह से देख सकें अब यह थोड़ा सा उंचा कीजिए ताकि सीलिंग्स के हाँ यह ठीक है अपके बारे में आपके विशे के बारे में बताईए मैं आलोक बरडिया ग्रूप डी ओपन ग्रूप से और मेरा विशे है जेंदरम के सिद्दान्तों में ही जगत का कल्यान शुपा हुआ है जैसा कि अभी बताया गया इसमें तीन बिंदू पे विचार कर जैनेदरम जैनेदरम के सिद्दान और जैन दरम के सिद्दानतों से जगत का कल्यान कैसे हो सकता है जैन धरम यानि जिन जिनन्त करने ज़िन का अर्ठात तुझके ओपर विज़े पाना राग, द्वेस, मोह माया करोच से जिसने अपने आप पर विजय पाई है वो विज्ञानिक दर्म है और आज के लोजिकल वर्ल्ड के साथ वो कदम से कदम मिलाकर चल रहा है अगर इसके सिद्धान्तों का बगवान महावीर ने जो सिद्धान्त दिये हैं उनका अनुसरान करें पालंड करें तो अमारा खुद का ही नहीं परंतु पूरे जगत का कल्यार हो सकता है सबसे पहले जैसा कि नमस्कार महामंत्र बताया गया हम देखते हैं कि कोई भगवान की स्थूती कोई अन्य धर्म में स्थूती आर्टी या पूजन करते हैं तो कुछ मांगते हैं कुछ इच्छा होती हैं किसी का बंदन करते हैं परंतु नमस्कार महामंत्र ऐसा मंत्र दिय किया ऐसा परम पवित्र और कल्याणकारी महा मंत्र हो वो हम सोच सकते हैं कि कैसा हमारे विचार और कैसे हमारे सिद्दान्त है भगवान महाविर ने लोग कल्याण है तू विचार के लिए अनेकांत वाद आचार के लिए अहिस्ता के लिए अध्यत्म वाद वहिस्तार के पुरसार्थ मुक्ति और आहर के लिए साकार और चमा आदी शिद्दान्त इस जगत को जारों वर्ष पत्शी सो वर्ष पूरों जो दिये है वो आज भी इतने प्रासंगिक है इसका उप्योग करके हम पूरे जगत को एक नई दिशा दे सकते है बदली है हमने अपनी दिशा ह मनजीले नई तै करके दिखाएं जेन दर्म को मन से अपनाएं और इस जगत को इस विश्व को स्वर्ग सुगंदित बनाएं सबसे पहला है अहिंसा का सिद्दान्त है अहिंसा जेन दर्म में बहुत सुक्सम सिद्दान्त दिया गया है आज हम देख रहे हैं अगर लेटेस् प्रवर्ती से परिशान हो रहा है और युक्रेन का युक्रेन और रस्या का युदम देख रहे हैं और इन सब के मूल में क्या है इंसा मानशिक है तो जेन धरम में सुक्सम से सुक्सम अहिंसा का उपयोग बता है हम हमारे सादू-सादू को देखते हैं कि वह एक चींटी तक क जो एकेंद्रिय बेंद्रिय एकेंद्रिय जीवों का भी इंसा में आप मानते हैं अगर ये जेन धरम के आहिंसा को सिद्दान को अपना है क्योंकि मेरा ये मानना है अमेरिका का डालर या पूंजी वाद या चीन का सामेवाद या अन्य कोई वाद इस आहिंसा को कोई यान एकद्रस्टी से देखना जेन द्रस्टी कि अनुशन का हर्द्राइ है और उससे जो विशार निकलते हैं जेन धरम में अनिकद्रस्ट्टी जो विरोजों के लिए दी गई है और सुपीडा को सुलदैने वाली एहम द्रस्टी है अनिकद्र Lage southern quednesota के near चाहे वाले अनन्त उसके आशे होते हैं. हम देखते हैं कि विरोधा बात होता है, जगड़े होते है. उसके करण, उसका मूल ये है कि आगरे है, जो मैं कह रहा हूँ मेरा एक ही रस्ता सही है पर तो अनेक अंतबाद एक ऐसा रस्ता देता है एक ऐसा मार्ग देता है एक ऐसी सम्मेक दरस्ती देता है एक व्यापक दरस्ती कोड़ देता है कि मैं भी सही हूँ सामने वाला भी सही है मैं कहता हूँ पांच और दो साथ है दूसरा कहता है तीन और चार साथ भी साथ हो सकता है यानि अनेक मारग है अनेक दस्ती है जब भी हम किसी समच्छा के लिए किसी प्रोब्लम के लिए अनेक मानतवाद की विचारदाना को लेकर इसे सिद्धान्थ को लेकर मेट jsंगे तो सामन ज़स्च है और अपने आफ एक मार्ग कोई जाएगा तीसरा जेंधर्म का सिद्धान्थ कार्मबाद की तरह कर्मबाद भी एक मौलिक सिद्धान्थ जेंधर्म कर्म में मानता है कि हम जैसा कर्म करेंगे पूरुए जन्म के कर्म है और आगे आजम मनुष्य बने 84 लाग जीवन योनी में से अगर बन के मनुष्य यूग और मनुष्य का जन्म प्राप्त हुआ ही हमारे लिए पर्म सोबा के गए और उसमें इंदुस्तान बरत छेतर में जन्म होना एक बहुत बड़े सोबा के किवात है कर्म एक स्वतंतर दर्वे है विज्ञान की बांती कर्म का भी अपना सिद्दान्त है और कर्म के सिद्दान्त है आत्मा को पवित्र करते हैं आत्मा को पवित्र करने के लिए अनेक उपाई बताए गए है अगर एक करमवाद का सिद्दान्त जगत के सभी देश जगत के सभी लोग माल ले तो हम बहुत बड़ा इसमें उप्योगी हो सकता है कहा गया जेन धर्म कहता है एक मातर एक ऐसा धर्म है प्रभू बनकर ही हम प्रभू की फूजा कर सकते हैं बनकरी संक्ट सागर तर सकते हैं जेन धर्म में पूर्षार्थ का विशेश रिया गया कहा गया है आत्मा के द्वारा आत्मा देखो देखो अप्पा कट्टा विकट्टा मैं फिक्ट्ट्र आत्मा ही अपनी दुस्मिन है एसा शिद्धांट मिलता हो वैसा बूर्लब शिद्धांट loг कि आत्मा को अपने पूरसार्थ के साथ अपने मात्र और मात्र भाग्या नहीं परंतु भाग्या के साथ पूरसार्थ को लेके चले तो पूरे जगत का कल्याण हो सकता है एक परिग्रे का सिद्दान्त जेन धरम का मैत्वपूर्ण सिद्दान्त दिया गया है एक परिग्रे या फोग वरत्य हो रही है अगर एफ दान्स जेन धरम में अपना लिया गया तो आप आ प्रिग्रह ये तो आप दूर हो जाएगी जैसा कि अभी बद्ध्रेश भाई ने बताए कि वर्दमान मुनीका प्रवचन और वाला है वर्दमान मुनीका कल आप प्रिग्रह पर इतना सामज़से अपने आप में अगर बीठाएं दूसरों के साथ हम सामज़से बीठाएं तो यह एक एप्रिगर्य का सिद्दान में। पुरसाथ एप्रिगर्य है और साकाहर और हम देख हैं कि आढ़ पूरा विष्वद्व है। साकाहर की तरफ, तपश्या की तरफ तप की तरफ तप के दौरा हम हमारे सरीर को जैसे की मसीन को रिपेरिंग की या सर्विस की आवश्यक्ता होती है वैसे ये तपश्या एक ऐसा साधन है जो हमारे सरीर रूपी इस मसीन की एक सर्विस कर देता है और अनेक रोगों को इसमें काटने की समता है तो खटते ही हैं शरीर भी स्वस्थ बनता है और इस प्रकार अगर हम जेंद्रम के शिद्धानतों की छोटी-छोटी शुक्षन बाते अडू ब्रह्म चरिये अचते चोरी नहीं करना जूट नहीं बोलना हमारे जीवन में हमारे प्रतिक जीवन में बनार सकते हैं तो जैसा कि युग फरदान आचारे तुल्सी जो नौवे धरम गुरू थे मातरमन जी से दो पहले उन्होंने का था सुदरे वेक्ती समाज से राष्ट स्वयम सुदरेगा मैं अगर सुदरूंगा और राष्ट सुदरेंगे तो जगत का कल्यान होगा और जेंद्रम के दो सिद्धान सो पहुत मैत्वपूर्ण है और जो विश्व की आइंसा और अन्य समझ्चा है जो है अगर इनको जहन दरम के चोटे-चोटे सिद्धान तो को अपना है जाए तो मैं सोचता हूँ स्वता ही यह आदी से ज्यादा समझ्चा है समात हो जाएगी और जो वसुदेव कुटूंब बड़ा अच्छा आप तो हमेशा ही अच्छा बोलते हैं जी मद्रेश भाइब कहो बोलो हाँ असलखी तो एकदम अलोग जी क्या बताया आप ने बढ़िया और इस टाइम को हमारे साथ परियूशन व्याक्यान माड़ा में महासरमन जी जुट रहे हैं पहले दिनका मांगल लिखे और वर्दमान जी तो आप हमारे एक साथ में टिम में आ जाईए बस मुझे जरूरत है जरूरत बोलिया ने अपना जो कि पूरे विश्व को सुननी चाहिए जैन सिद्धन तो कि बाद बढ़ी अच्छी तरह से अलोग जी ना हमारे सांदर रखी और हमारे नेक्स पार्टिसिपंट है खुश्मु खुश्मु चौहान खुश्मु जी आपका बेटे माइक्रोपॉन अन है मैं आपको एडिंग तो दे स्पोटलाइट आवेचे अवाज आवेचे तमे तमारा विश्य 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 वाद करो नपची आप सरूप बढ़ो जामश्कार नो कुश्मु चभान ग्रूप डी आजनो मारो विश्य चे जैन दर्माना सिद्धान तो माज जगत नू कलियान छुपाये नूचे तरस, लिज शवरो चरो प्रितम लखाणीने आ पंग्ति छे। उड़ता उड़ता बुलती शहेर gir मा आविशता एक गीदे विशा गीद ने पुछू उड़ता उड़ता बुलती एक शहेर अविशता एक गीदे विशा गीद ने पुछू बाई, जंगल करता मने अहीं आपनों समाज केम देखाई छे, मित्रों कहवानू तातपर्य एज छे, कि आजे विगना ने जितला आपने आपने आगडवधार या छे, एटला आज आपने आजे विश्वास घाती बनाव्या छे, आपने जोए तो सीहिनी घर्जना पहला जेवी हती एवीज अत्यारे छे, शीयार पहला जेटलो लुच्चू हतो एटलो जत्यारे छे, वांदरो जेटलो पहला चंचड हतो एटलो जत्यारे चंचड छे, परन्तु मानस, मानस एतो कमाल करी छे, आजे मानस एनी मानसाई होई तो आ कहवानू कारण एकी मानस पोतानी मानसाई सेमा तिलावी शके छे तो आ जैन धर्मना सिध्धान्तों मा दरेक प्रकारनों तात्री एमा चुपायलू छे आपने जानिये छे कि जेपण कोई मिठाई छे मिठाई ना एंड मा जोयतों छेल्ले साकर छे दरेक व्रूक्सनी लिलाश मा छेल्ले जोयतों एमा पानी छे कोई पन वस्तु खरीदवी छे तो एना छेले एंड मा जोएतो पैसा छे एविज रिते संसार ना तमाम वस्तु ना शुक ना कैंद्रमा जोएतो धर्म छे अने धर्म छे जैन धर्मा आपने जानिये छे कि विश्णों ना भक्त ने वश्णों कहवाई सिव शंकर ना भक्त ने शेव कहवाई बुद्ध भक्त ना बौध कहवाई आने जिनेश्वर ना जे भक्त छे तैने जैन कहवाई तो जैन धर्मा मा रहेला सिध्धान तो लेके सिध्धान तो मा जगत नू कल्याण छुपाए लूँछे आ वात कहवाणनू आ विश्वर बनावानू तात्परिय शूप एडले कि जैन धर्माना सिध्धान इटला व्यवस्तित ने इटला उंडान पुरुवग चे कि जैन पुपायलू एक लक्षच छे श्री महाविरिस्वामी एक कहिऊ छे कि दरेईक व्यक्तिने मोख मडे छे मोखनी प्राप्ति थाए चे परन्तुए डिपैंड छे के एना कर्म पर एटले जैमने साचे कहिऊ छे कि आतमा दिबिन्न पोई परमात्मा नती आतमा दिबिन्न जेम कि आपने जोये, तो कहियीू चेके जीवो आने जीवादो, येटले के अहिंसानू पालन करो, कहवाय चे के तमने मड़ेली सकती के संपती आपी ने राजी थाओ, येले के अपरिग्रहने श्विकारो, उच नेच नाना मोटा पोई बधाद समान छे, येले के सह अस्तित वो अने वैश्विकताना सिध्धान्त नो स्विकार करो दरेक वस्तुना अनेक स्वरुपो छे अनेक आत्मा चे अनेक धर्मो छे परंदु बद्धानी अपेक्षा एकच्छे एकांत वादना सिध्धांत ने श्विकारों आजी चार सिध्धांत ने टुकमा वाद करी तेमा आपने चुए तो प्रेम, परुणा, अत्मियता, परश्पर मैत्री, चित्त सुद्धी, आनंद, हडवाश, अदरेक ने अद्भूत संगती आपने थाये छे एटले, कहवाई चे कि एक मदन्ध कुमार अंजार याए एक वाद करी चे, सो वाद करी चे आपने जुए कि वाद्य माती वादन बाद थाई, तो शेश वदे शांती, स्थिती माती उपस्थिती बाद थाई, तो शेश वदे एकां, रकम माती रकम ने बाद करी, तो शेश व तो एक काचनो ग्लास पकड़ी आने मातरों छोड़ी तो एक तुटी जाएचे सुतरना ताटना ने आपने टच करिये तो एनू अस्तित्वच त्यां थी जतु रहेचे अने जो मौन एक एवो सिद्धान चे एक हाली बोलवा मातरती चे एनो भंग थाई जाएचे मौन द्वारा एटला घनिस्ट सब्बंधों ने आगळपन वदारी शकाई छे एटले एक यां वात एछे कि एक वाती वी अतिके एक कन्या परणी ने सासरे जाई छे जरे शासरे जाई छे त्यारे एनी सासू साथे एना घणा बता वाद विवाद थाई छे शंतने बतीच्वाद जाणा आवे छे कि घरमा घर कंकास थाई छे तो एशंत एने एक मादडियों आपैं जरे एम कहे छे कि झारे सासू साथे तारों कंकास थाए त्यारे ए मादडिया आने तारा बैह होट नी वक्चे मु क जे रूटीन चालू थाई छे, वह तो खुबज खुश थाई गई, परी सासरी मा जाई छे, आने ए रूटीन चालू थाई छे, शासू साथे एना विखवाद शरू थाई छे, जरे सासू एने बोलवानी शरूआद तरे छे, इल्ले वह ने पिली संते आपेली सिखामर याद एटले, आ वार्तामा केवानू तात पर या एटलूज छे, कि जे मादळ्यू छे, ए मोन नती धारान करतू, पड़ मादळ्याना कारण ए वह मोन धारान करे छे, अने धर्मा जे कंकास ए दूर थाई छे, तो आ मोन, शान्ती, आ एक जे कारण छे, ए पण आपने जैन दर्म सिद्धान्त माथी प्राप्ति थाई छे, आपने जानियाची के दरेक व्यक्ति चार महीती माथी पसार थाई छे, एले के डेटा, इन्फरमेशन, नॉलेज, आने चौतू छे, विजडम, एटले के शान्पन, व्यक्ति मां सान्पर त्यारे जावेची के जारे ए दरेक धान्तों नो श्विकार गादे छे, एटले जाईन धर्मने आपने सान्पर जाते सर्खावे, ए बेलकुल योगिया छे, एकदम योगिया छे के जैना द्वारा व्यक्ति, काची माहीती ती सान्पर सुधी पहुची शके छे, जाई जिनेंद्र, अस्तू कुष्पु मारा दिक्रा तमें बहुत सुन्दर बुल्या, और सरस्मजाना दाकला हो द्वारा तमें तमारा विचारों बदारे दर्ट करया, तमारी विश्याईनी क्लारीटी और प्रस्तुती ते बद्दूज खरेकर सराना ने पात्रेश, बहुत सुन्दर, बेरी गुड बद्रेश भाई मने जनावता आनन थाई चे कास पर्दा शरू थाई त्यार थी आपनी साथे निर्णायक तरी के प्रोफेसर अमीठ ठाकोर जोड़ाया चे जे एंजिनियरिंग कॉलेज ना एक्स प्रिंसिपाल छे अना ते हो मारी साथे बारा घरमात बेसी नामे लोको ब प्रेंगे आपना विशे बुला बताव जो अने त्यार बाद आपनो विशे जनाव जो हाँ सर आप कॉलेज ना विद्यार थी निचोंने अहां सर बोलो देख्या सौप्रथम जैनोंने मारा प्रणाम अने अ जैनोने मारा जैजिनिननद्रा मारू नाम शाफ्रे नी जिकनेश भाईचै हूं सास्क मा इंगलिश मिद्याम कॉलेज मा भणू शूरत थी छूं अने मारो आजनो विशाही चै जगतना जड़कता प्रश्नों अने जैन पिलोसो प्लीज चरू करो अपने साउजन जानियें छे जगतना सड़कता दरेक प्रश्णों न उकेल मात्र जाइन फिलोसोफी द्वारा आप्पामा आवियो छे अन्य आपड़ी जाइन फिलोसोफी मां अपड़ा शास्त्रमा नानी नानी इतली पती पावतों ने डीटेल मां अपने सड़कता दरेक दरेक प्रश्णों ननमा नना प्रश्णों आपने सारों मुट्टों उकेल मड़े शे दरेक दरेक बाबत मांटे आपने जैन फिलोसोफी खुब मदद रूप थाई छे आजी एगुमारा त्रोंट विश्राईने कवर करेश सव प्रथम युद त्य त्युक्रेन अने रश्या बंगलादेश ना अंतरेक बिद्रों अने पाकिस्तन द्वारा करवामा आउता परेक परोक्ष्मलाओ इतले क्या आतंक वाद अधरेक प्रश्न ने जो आपने शांती थी समझ जिए तो आनू कारान आनी पासर्णनू में काराण थाई जासे कि त आपने जो जहान फिलोसाफी दीना राखे तो अपने धरम आपने देट है ने करें इतले के आपने तो पईन्य ना मन बचनाने कर्म थी पर खोटू न विचार बुज़ोंगे आपने जैन फिलोसोफी ना आ विज़ार ने मन मा लईने जाने तो दुनिया मा थदा आटला पधा युद तो आपने तेने टारी शक्सों आ वस्तो आखी दुनिया ने समझ माने खुब जरूर छै कि नर्ना मोटा कोई पर बापत माट आपने केरे लड़वू नर्ज वहिए अन्ने मन बचलने करमाती दरेक मानसनों हम्बेशा सारूज इच्फूज वहिए भलूज इच्फूज वहिए कि जैना लिदे तेने पड अ आपने पन इनू सारूना नू मोटू कोई परिणाम जोवां मड़ज है बिची वात मुं करेश परियावरण ने लगती चैन अपने जो हिए चै कि अत्यार आपने घ्रणे बने वहां उपकरवणों में उप्योग करी है चै कि जैना लिदे परियावरण दूशेत थाई चै आपने दुनिया मां एक सवथी मोटो प्रश्ना जोवां मड़ियो चै आप दूशेत थाई चै तेनी माट आपने जैन फिलोसोफी येवु कहेश है कि आपने तो कार्बन उत्सर्जित करता कोई पधार्थों नो उप्योग जो नतिये करवानों इटले कि मोबाइल फोन छे योग न करशो तो तेना लिधे परियावराण दूशेत चाहानूँच लथी अने चै पुद्रते बनावेलों छे तेन आपने वधारे सारीरी ते निहारी शक्सों तेनो अपने मनुवर्थान आपने तेनने ख्याल आउसे अने आस दिवाल मुँ त्रीजिवात करेश मंदी मन्दीनो में कारण चै आपनी आजकाली जिगन जरुरियातनी चीज वस्तों आपने खुब वधारी दिती चै जे बेईजिक नीज जिनने डेपिनेशन हाती तेना त्यारे आपने बदली काड़ी चै पहला मत्र रोटी कपड़ा आने मकान आज रोण वस्तों मड़ी जाए तो मालाश खुच थाई जतो हतो तेना शंतोश मड़तो हतो परन्तु आजना जमाना मा आउ नथी जोवा मड़तो वर्षो पहला नीज आपने वाद करिये तो जेना घरे लाइन-लाइन हतो तेले श्रीमंद गणवामा आवतो हतो अने आजना सम्माई मा जेतला मालास तेकला प्रोब्लिम आवेच्छे अना सिवाइब घणा मधैं वाक्षेत्रों छे कि ज्या मंदीनों प्रश्ण आपड़ने उपधायलों जोहां मडतों होई छे आपड़ने एक सिद्धांत ने हम्मेशाथी मानिये छे जीवों अने जिव्वादों जे अहिन साने नितेश करे छे अने तेनी साथे जो आपड़ने अपरिग्रहनों पर ध्यान राखे अपड़ आपड़ने आपड़ने तेनी ध्यान नथी राखता जमके अची एक बाद के पॉल्यूशन इस्दा साइलेंट कीड़ ए देखा दू नथी पड़ने धीमे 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 अखी दुनिया नों भ्राश कर से अन्ने चोकस पने तेना लिधे फ्यूशर मा एतले के भविश्य मा बोवधी प्रोब्लेम्स बोवधी समस्या ओभी थवा नीचे जो आपड़े आजे जागरत न थासो आपड़े आपड़ी जैन फिलोसफी ने नहीं जान सो तो तेना लिधे आपड़ने फ्य लोवफी मा आपड़े खने फिलोसफी मा ख़ंटो दो द्वारा के वनी भगववाने थो द्वारा आप फना मा विः चेना आपड़े खंप शु जोय यह,ा अने ती प्रमाणा आपड़े आपने पर कोई ना विश्वास न थी त्यारे लोकों ने प्रूफ जोई है कि अमने प्रूफ बतावों त्यारे पच्छी हमें वाबत ने मान से पर आवस्ते लोकों वर्षों पला जोई गया है जहें कोई समझतों न थी आपने जैन फिरम नुसकार आपने पानी उच्हामा उच्ण बगार गर्वो जोई घया परदूशन मांटे पन मुख्या होई बैत्रों बदोर्ड और मःतने जोवां मड़े हैं पानी प्रदूशन हवािन producción अ अपने आपना जैन फिलोसोफोफी क्रम आडे अपने उच्छाम येश बदर सबस्क्राइब कर संदर भूले येश बदरिश बाइप नहीं बस बहुच रर्स बोली येश खुश्बु बेन बहु शरस बोला ए फ्रेनी पुश्टा था अने फ्रेनी कुप शरस बोले तमें जुब हमने जे शररता थी आ सिद्धन तोनी वात आपने समक्ष मुखी ए खरेकर उप्योगी छे अने कॉलेज ना विद्ध्यार थी नियो यूतियो ज्यारे आ प्रकार नू लागे छे के अपने जे ए पेडी ना आपने केवा मांगिये जाते जा बोली रही से जान्वी नानकडी दिकरी अनने जान्वी तम नहुं सेंटर स्टेज करी रहाँ चुबेटा हा सर शरवाज संपड़ाई छे मारों विद्धुल संपड़ाई छे दिकरा सर श संपड़ाई छे उवगास या जान्वी उधरण दसमा अप्यास करोच्छु मारी शाळानो ना श्री गिर्थर गोपाल मुद्रडा माध्य मिक्षाड़ाच्या उसुरत्या उच्छु अन्ने मारो विभाग बी छे मारो अजनो विशेज चे मिच्छामी दुकड़ाँ मिच्छामी दुकड़ाम ए प्राचिन प्राक्रुद पाशा नो एकरुडी प्रेयोच्छे चेनो अर्थ मारा सर्वपाप मिठ्या ठाई छे प्रतिक्रमन इन प्रात्ना अर्थात मनो मन्तन पची चेनो जानता जान या पोताना द्वारा पहुच्चाड़ाएला दुख पिडा आधिनी मिश्वना शर्वे जिवपाचे समा मांगे छे बाहरगाम वस्ता मित्रो अने शबंदिवन आधिने फोन द्वारा माफी मंगाई छे आ माफी एक बिजाने मिठ्यामी दुखड़ाम कहीने मावाई छे तेनो अर्थ ए रिते थाई छे जानता जानता विचारमा शब्द द्वारा की कोई क्रिया द्वारा जो में तमने कोई रिते पन दुख पोचाड़ियू होई तहुँ तमारी शमा मांगू छे कोई नीजी जगडोके मत पैद्ने समध शरी थी बदू आगल खेंचता न थी जानिया पोताना द्वारा पहुचाड़े एला दुख पीडा आदीनी विश्वना सर्वे जिवां पाशे शमा मांगे छे मिच्छामी दुखड़म ए प्राक्रुत बाशानू वाक्या छे जे शामानिया रिते जेन ग्रंथोमा उल्ले खायलू जोवा मड़े छे तेनू संस्क्रुत संस्कराण थाई जे मिथ्या में दुख्रुतम ते जेन संतोनी आचार सहिताना एक विपाक साथे शबंद दिन छे जेने आवश्यक केहवाई छे तेनो सब्देशोह अर्थ जाई चे मारा बद्दा अनिष्ट निर अर्थक थाई वाक्यमा मिथ्यानो अर्थ निर अर्थक बनू में एटले मारू औने दुख्रक्तम अर्थ खराब कार्यों छे आम वाक्यमा पनमाटे करवामा आवे छे जे बोलना व्यक्ति सामेवाडा पासे पोते करायेला दुर्वियों के खोटक कर्मों ने शमा करवानी याचना करे छे मिझ्छामी दुख्ड ए अर्थ मार गति वाशानो शब्द छे एनो साव सरार और थेवो थाई छे के मिथ्यामे दुख्रम एटले के मारा दुख्रुत थायेला मिथ्या थाओ आम मिझ्छामी दुख्डम एटले चेटला दुख्रुत थाया होई ये विध्या बद्धी जात ना दुख्रुत मिथ्या थाओ अटला अर्थ पर्थी एकलूशमजी शकाई के आ सब्द समवत्चरी ना दिवसे शामे मलनल दरैकने बेस्ता वर्ष से सुभेच चानी जेम पाठव गानो शब्द न होई आज शब्द अपना थी चाएले भूलो प्रत्य आपन पश्चात व्यक्त करवा माटे अने ए पश्चात आप एटले सवत्चरी ना दिवसे करवा मा अवत्तू प्रतिक्रमन शाव सामन्य प्रष्ण छे के जो भूलो आखु वर्ष करता वहित तो प्रतिक्रमन केम एकस दिव प्रतिक्रमण निवाद करी छे प्रतिक्रमण अजगत उभू केम सयु अतिक्रमण थी क्रमण थी कशो वांधुन न थी आपना रोजबर नव्यवर मा शंचारी प्रवेंद मा जाने अजाने पर न अडेलोने सगास बंदेने अश्रीतने मन वच्चन काया थी दूखपाय जये छे अतिक्रमण थे जये चे आपने होटल मा कोई वश्थू मंगावीने खादी अन्ने बे रकाबी आपने अथे तूटी गए पचिये पईशा आपीने निकडिया तो ते अतिक्रमण ना करि पर वगर करो प्रतीक्रमण करो भीजु क्रमण तो छेज शहेश जवात थे एक्रमण चे येनों वांदन है पन अतिक्रमण थे आवगर रह्तु नथी मारू अतिक्रमण करो जो आमारी कैं भूल थे ओए तो मिच्छा मी दुखड़ं जानवी मारा दिक्रातामें बहुत सुचरोड़ा, बहुत सरस्तामें तैयारी करी ती, यहने खुब सरस्तामें रजुआरी पंकरी, स्कुल ना दिक्राओ जारा आपरकारें बोले से कुछ तुम बोली शको सर, दौक्र सरोज में आप पहला तो आपनो वीडियो ओन करो, हाँ स सर, मारा एबसन्ट थाए गयो जाना एपला वाइट करो तुम. शरोज में भी तुम दौक्टर सरोज अपना है? शरोज में जे दौक्टर सरोज में दिपक तुमार कंटारिया, देच परिया, मारे पीर ने सर्वित हैं से ससरानगर ने कंटारिया. तो चारू करूँ तर्ण आप क्यां थी इसो बेड़ने आपका या शेहर नापकर आपको राजपोर्ट थी बोलू जू तर्ण तो प्रसम तो कविश्री गनी दहिवाला नहीं याद करिये न धरा सुधी न गगन सुधी न उन्नती न पतन सुधी न उन्नती न पतन सुधी फक्त आपने सवेतो जव हतो एक मेक ना मन सुधी आपने सवेतो जव हतो एक मेक ना मन सुधी उमा संकर जोशिना सब्दो नहीं य जैन धर्माना सिद्धान तोंने आधर्स्टों नों पालन करभूझ रगी. तो सव प्रसम तो जैन धर्मान एकलेशो, जैन एकलेशो, ए जीन धातो उपर इस अब्ध बनेलोगे, जीन एकले विध्यता. माहवीस स्वामी दरेक इंद्री ओपर विझैय मेडवेला हको एकले त सब्सक्त जहने धर्म बनावियो धर्म एतले जहिन धर्म तो जहिन धर्मना सिध्धान तो किया किया अने कांतवाज, सत्य, अहिंसा, अस्ते, अपरिग्र, ब्रह्मचरिय, अब धर सिध्धान तो नो पालन करे एने जहिन किया तो जहिन ने सारा आचार विचार नो पालन करव जो के ब्रह्मुरत मां उत्वु माचा पिता ने नमन नवकार मंत्र बोलवा गुरु नी वंदन करवा पसु पंखी ने जे चण नाक विचारों नाक वो सत कर्म करवो नीर्गेसा नीरे उप्रमाणी पने धन्जो करवो अबधा यथा सकती दान आपवो अबधा तो जहीं धर आचार विचार नू पालन करवानों से आउपरां करमना सिध्धांत नू पन एकलूज महत्वचे जहीं धर्माँ इनू पन पालन करवो जोई ते लामवेला तो इने मौक्षमर्गना प्रयस्थनों करवा जोई शमा पना ए बहुद धर्मनों सिध्धांत छे तो एक खर एक अब शमा एवीरोनों आभोसांचे एमा शमानों गोण हो जोई है त्यार बात आपने शरुवात करिये अहिंता अस्ते ए बदा नी तो अने कांत बाद एक लेक्ति हैं हुझ साचो मारोद धर्म साचो एवो जहीं ना होगो जोई ए दरेक वस्तों ने दरेक पासात है समझव आपने अपना घर नी अंदर कोई हाथी दात में सुसोभन करिये दरी आई मोती लाविए तो एपन एक प्रकार्नी हिंसाच छे आटकत्री रित हिंसाच छे डाइरेक नसी क्यारे कोई नी दिखरी ना पपाने पुछे पपा आचे तमारे थाडी मां आज मन्हें कोई कापी आपे तो क्यों लागे तमने एटले मां साहरी तो नज हो जोई है इन्हें को ताना फ्रेक्ट्री नों दुसीर पानी नदी मां वहवड़ावे और जड़ जीव उमारे तो एक और एक आटकत्री रिते हिंसाच करे ली थे सत्य तो जहीं थे सत्यना मार्गे चालना रोह हो ज असते ही मैं आटके चोड़ी कर दिते हिसंटा मासी खेजामा हि जोमा से पार प्रेक्ट्री पुरी अज ते आ थे चोरी त्यार बाद अ परिग्रम एटले कोई सजीव के निर्जीव मामेली के किन्थी कोई पन द्यक्तिनों के कोई पन वस्तुनों अतीसाई मोह ना राकवो जोए आ मोह माया मा आजे मानुस प्रष्टाचार मा धके लाई छे आनि कोई पूल तू टेछे कोई पिल्डिंग तू टेछे ना नेक मान्सों नीचे दबाई जाये चे तो आ ममत्व अतीसाई कोई वस्तुनों ना हो जोए ए उपरान आपनी ब्रह्म चरी एकले लगने ना करवा एने जहेंग ना केवाए परन्तु पोताना ब्रह्म ने ओडखवो तत्वग ना आचार विच पालन एपन करतो हो जोए आ उपरान अपनी मोक्षमार्ग में प्रयत्नों तो करवाना चे अने कर्मना सिध्धान तो एटली क्या क्या है इस वच्छतानों पालन करवो तो हो जोए नहीं के आजे गाड़ी नो दर्वा जो खोली पाछड आउता हो एने पोतानों ठूकोडे अने पोताने लिज्याने पन गंदु करी मुके कोई सरकारी जग्या होई मंदीर होई मस्ति दोई के कोई पन जग्या देखाई त्या ठूकी एने रस गंद की फेलावे एने जहिन ना केवा एस वच्छतानों आग्रही ओवी जोए पांच व्रोप्त गावे वो हो जो जो य के नहीं के परियावरण में दिकंदन करना रो ग्रिन हास होई से आज ये परियावरण में दूसित करना रो तो जहिन ना जोओ हो जोई दहें स्पर्था तराक्या जरी के आपनी घरे आवे लिव उचे ए तुसू लईने आवी छे ए विच्छारवाने बदले एस उसू यहाईन ना केवाई आपने आपने अपने आपने पुलिटी थी सारों बिल्दिंग बनावे यहाईन ना केवाई अशोकनू तो आपड़े ओडखिये चे बधा, त्यार बाज, कुटुम प्रत्य पोतानी फरज बज्जावाने बदले, आजे येन केन प्रकारे पोचती सासु, कि जे घरमा दिकरो बीमार छे, दिकरानो दिकरो रडतो होई वहुमा काम्मा न, पोचती हो याने जो येन केन प आजे मांसाहार करे, दारू, सिग्रेट, आजे ड्रग्स के ना कोई ना रवाडे चड़े, येने जहिन ना केवाई, परन्तु खरेखर नीर्वियसनी जीवन, जीवे येने जहिन केवाई, गुस्ता ओपर सयम एवड़वो जोए, रात्री बोजन नो त्याग करे, बधा थ बोजन रसोई मां थोड़ूक मोडू बनी होई, अने जराक रसोई मां स्वाद मां थोड़ूक तेरफार होई, तो थाड़ी नो घा करे, आने बोजन उपर ती उठी जाए, येने जहिन ना केवाई, परन्तु अन एजे उतानो रुखे, येने जे बनेलू होई, इमा प्रे अने खर कोई ना रदेई ने परशे, और फरी पोता ने बूल ना ठाए, इना प्रयत्म करे, इने पन जहिन केवाई, आवा बधा जे जहनी सिध्धान तोनो पालन करे, और परियावरण ने समाजने बधाने बचावे, और पोते शक्कर मी व्यक्ती बने, इने जहिन साचा मारा मते तो कोई आने जहिन कई शकाई, तो आजो आजे अपने बधा आवो, अहिन सा रुपी माटी ना कोडिया मा, सिध्धान रुपी धीलाई, दया रुपी दिवा सडी थी, एवो सिंदर दिपक प्रक्टावे, के जेनी जोती, जहिन जर्मनों साचो परिछे खाके लाने, हारे लाने, मार्क भूले लाने, नगो राह बतावे, एक एक चण गुन्थी गुन्थी नेज जिन्द जी बणाशे, एक एक इट मुकी मुकी नेज इमारत चणासे, एक एक तुर ललकारी ललकारी ने जीवन गान गवाशे, तेम एक एक जो खरे खर ताचा ज आदूनिक समय नेंदर तमें डिफाइन करिउं कि कोन जाइन छे अने ते मात्र धर्मपुर्तु सिमीत नकी आद सिध्धन तुनु पालन ज़े पन पोताना जीवन में चे ते तमाम आपने प्रणाम हुप कुब अबिनेंदर बहुत सुद्धार अपने साथे जुड़ाया हता राजकोट थी आपने अबार मानिये आश्रेणी मां हवे कौन आविर उशे मोना दोसी बेटा आपनो वीडियो अन करो मोना बेटा आपनों वीडियो अन कर जो या तमय दिख रहा तमारों फॉन एविडिते एड़्यस करो के तमारों सिलिंग ने पंको ना देखाई पड़ में तबने जोई शकी मोना पहला दिकरा आपना विशे आपना ग्रूप विशे न आपना विशेई विशे स्पस्टता करो अन पचिया अपस्वरू करो मारों नम मोना दोसी छे हुँ सुरत थी मारों आजनो विशेई छे मारा मते जैन हो उते विभाग बी परमत्रूपाडू परमात्मा माहवीर ना चरण कमण मा कोटी-कोटी वन्दन आजनो मारों विशेई छे मारा मते जैन हो उते जैन एटले शू जैन एटले जीन ना अनुयाई ४रमत्रूपी परिक्षव मा जो विन्दन बनू है तो मारा मते। चो पर्मात्मायी पन विश्व कल्यांना अडथे कई पन मार्ग आप्यो होई तो एक जयन धर्माचे। ज्याइन धर्मानू नाम सांबढ तर्मा अजोड वेपारी ओ एमनो वहवार, ज्याइन धर्मानू तोप अहिंशामै धर्मा आ बदा ज्याइन धर्माना अनुयाईना लक्षणों छे जो मारा माते जयन धर्मा मढवो अनि जयन हौ तेमाटे घोणाज अनिक महत्वना कारणों छे तेमा ती अपने अमुक महत्वना कारणों नी डिसकसन करिए तो सवथी प्रतम पेलू एक छे जयन ना धर्मस्थलों जैनना धर्मस्थळो आपने जोए तो केवा प्रसंचाने पात्र छे एनी अद्भूत अजोड कलाकारी गरी चे एवाई छे जो जैन धर्मना धर्मस्थळो छे तेने आपने काई कई सके तो जैन धर्मनु ये गरेणू छे क्यार पची बीजान नंबर पर छे जैन धर्मना साधू साध्विवो जैन धर्मना उद्धारग एवा जैन धर्मना साधू साध्विवो तेमने जोदा आपनने ख्याल आवे क्या आ जैन धर्मना साधू साध्विवो केवा इमनों जीवन केवा इमना स्वेत वस्त्रो इमना विहारों एमनों तप्त्मा एमनों ऐत्यां उत्सा आ बदु जोए तो आपणने एना भर्माम सोक्ते भन relied . . . . तेवो पोताना ग्नानना सब्दोना बाणवडे आपणने बद्धात श्रावकोंने धर्म मार्गी बनावे छे त्यार पची आपणे जोए तो जैन धर्माई अहिंशा माई धर्मा औने जैन धर्मानों तप तो जैन धर्मानों तप केवो जैन धर्मा केवो अहिंशा माई के बेल्कुल हिंसा नती जहर्रापन ने अत्यन्त जहर्णा और जतना पूर्वक नो धर्म अनितेनू अपने जयन धर्मानों तप जुवा जोए तो दुन्या मा जयन धर्माना तप जी उटत रफ याइपन नती कि आपन ने हिंसा थी बचावी छे करमा थी बचावी छे औने पर परतेतो ज हएन धर्मानू महत्वानू जो कई अंग होै तो ते किग जहएन धर्मना सास्त्रों जेना थी जेमा जहिन धर्मनों क्यारे नास पामतोद नथी जहिन धर्मना 32 बत्रीस आगमों अने जहिन धर्मना गनान ना वडे पेडी दर पेडी वडीलो युवानों अने बाड़को नव नव गनान पामताज रहे छे अने तेवो आध्यानमे गनान पामी आत्मा उत्थान क परिने मोक्समार्क सुधी पोचाडे चे आवा इवा बत्रीस आगमोग जयन धर्म सिवाई उस नcyclी थियार पचि के जयन धर्मना पर्व से संद्ध कि समासरी महँवाज एक चावी छे आत्माने धर्म पामवानी आपनने कोई रस्तो हो यह आपड़ा जैन धर्मना पर्वो छे तो आवा तो अनेक कारण और मते अपने जयन धर्म दो माणा उप्योंगी चे आपने आपने पर जीति पतान को पताने पमाड़ें आपनी लाइफने सार्थी बने चे जयन होव कि आपना सतकर्मनु वाश्रुण वार्सों चे आपने पूर्वा भवे कोई एवा कर्मों करेला होई त्यारे ज आपने जैन धर्मा मड़े छे एमा कोई पूसीबल एव इम्पॉसीबल न थी ज आरे नारकी अनी तीर्यंच तो ठीक पन देवलोकना देवपन एव जंखे चे के अमने पन फरी फरी मानव भव मड़े अन्यमान आपने जैन धर्मा क्यारे मड़े ले आपने जो आटलो सरस जैन धर्मा माल्यों चे तो ते खुबच श्रेष्टतानी वाद चे अहीं सा पर्मधर्मा जैन धर्मस्थू मंगलम ज्राई जिनेंद्र खुब सरस प्रस्तुती मुना बेन तमने खुब कुब अभिनन दन तमारा जे वा युवानो जियार आप्रकारनी वातों करे चे त्यारे मढ़नने संतोष थाई अधिलोनके के तुमने तुमने तालीम वनने उसकार मधाशे मोना दिक्राइव आप खुईज मा भाग लिवाना छोने हमें यह मारनो नंबर ठीकरो बनने थीए में आजये मोखली गईता करण के हमें सारा निबंदो भेगा करी ने पसंद की न नीबंदो ने एक पुस्तत पर बनावा मागिया शितला है इन्हें टेक्स रूपे मोखल जो तो आपने साब्ड़ा मोना बेन दुश्री ने अने हुए आमा जे मित्रों जुड़ावाना हो तेलोकों ने विननती चे आपनों वीडियो अन करो मैं अमंत्रना पिये आना आप जुड़ाई शको बद्रेश भाई अपने प्रगट थाओ येस जो मोना बेन के ट्लू सुन्दर बोले यास चल्ला पातिक यू कंप्लेट आप जोड़ाई शक्यम हो तो जोई लेजो प्रिया बेन अगर आप पन भाग लेवा मांता हुए तो कह जो तमारो वीडियो अन करशो तो अमने ख्याला आउशे येस बद्रेश भाई समापन तरब जाई शकाए हैं शे है केटली एंट्री थे एक तरीस ना बुलिया लगवक सत्याविस सत्याविस तुइड वरी गवड तुषर अने आप द़ा आप समापन करो आप लेज जी गुटर तेक्स मोर ताइम गुलो जी प्रणाम नमस्कार आजना स्पर्दक मित्रों बाईयों अने बैनों अने खासकरी ने आजना एक जज अमित ठाकूर उमारा मेत्र अने नरेश भाईना मेत्र आप तमामनू आज परदामा हर्दिक स्वागत छे अने में तमने आगल वाद तरी छे अपने परिशन व्याक्षान माडा तारिक बाविश्मिती सरूत से रात्रे शाड़ा आट वाग्याती अने आवखते शूरत नू जे शद्भाग्य छे समग्र विश्वना सौथी तिरापंथी समाज ना जे शौथी मुख्या जे चीफ हावे ते पोते मंगलाचरन सरू कराववा ना छे अने एन्धा सूशिष्य एन्धा ज संग ना वर्दमान कुमार जी ए जंबुश्वामी पर अने ये द्वारा जंबुश्वामी ना वृत तान द्वारा ए तिरापंथी समाज नी विशे खासकरीने तमने खाल सज अनुवरत अंदोलन अने प्रिक्षा ध्यान आएमने ब्या बहु आगवी समग्र समाज ने भेट छे तेना विशे ते वो आपनने जनाव शे अने तियार पछी कथाकार पुपेंद्रभाई पंडि तो ते प्रकास से अने एवा शोल जेटला जुदा जुदा वक्ताओ आउसे तो तमें बद्धा अत्तियारे जेपण छोते अने बद्धा आपना कुटुम्बियों फेमेलियों परिवार मित्रभंडल स्कुल कोलेज आपनी पाठ साड़ाना बदा जूडाई तो तेमने खा कर जो एमने जणाओ जो तमें अने एलोको शाड़ा अठी साड़ानाव अने साड़ानाव ती साड़ादस रजू थाई आपने जे आवर से एक दरेख व्यक्तिने सांभलनाने सखीम अने साथे कोई का ननकडी बेट अपनी योजना बनावी रहा छी है तो तमने एफ सर्टिफिकेट तो चोक्ता सज मल से अने साथे-साथे कोईक सरस्मझानी ननकडी बेट पन मले योजनामा तमें पण जरूरत जोड़ा जो तो मित्रो आटली वात पछी हवे हुँ मने लागे छे तेया सुथी आपमा थी मोटे बागना तो आगला वर्सों मां जोड़ाया जैसो इटले खबर हसे क्या में आ विर्मती बेन फकिर चंसा ये जिए मारा माता आने पीता छे अनना नामनू आ ट्रस्ट छे ते जैन सुपर्स्पीकर एचेला पांच वर्स्ती शरू तरी चे परन्तु ते साथे चेला तीस वर्स्ती डा सुपर्स्पीकर ने कल्चरल कॉंटेस्ट आम तो आप बनने मां कई बोल आम वो फरक छे नहीं कारण के बद्धा मां बद्धा भाग लाई सेकेश आपने जैन आत्मिक होई छे अने क्यारेक जैन सब्जेक्स पन होई छे पन साथे साथे ऑप्शन मां वीजा जन्रल सब्जेक्स पन होई छे तमें गमेत एना पर बोली सको छो पर अन्तु निती मत्ता पर अने धर्म पर सब्जेक्स वधारे होई छे अने परिशन ना पेला अने परिश साथे जोड़ा जो अने तम्हें दूर सुदूर विश्वना गणावदा दूर भागुवां थी पंड जोड़ाता रहो चो तेनों नयानन छे अन्ने आज पर्दा हवे पूरी थाई छे वक्तुरतोस पर्दा अन्फोर्चुनेटली थोड़ा क्लोको नी ओछी एंट्री आवे क्रफेशर अमीर ध्रकोर ने विनंदी करूछ अजनिस पर्दावी हुआ अलो कि अभाई बहुते अपने सामढ़ी करिये पासी आपने विनंदी करिये बाइशी बद्रेश भाई अने नरेश भाई जे रीते यूथ प्रोड़ा अने नानी उम्मर ना बद्दाने बेगा करीने इसे सरस्मजानियां सपर्दा करेशे जना थी बहुदिक वीकास तो थाईचे साथे सते धार्मीक वीकास पर जे सते थतो रहेचे ए कुबच प्रसंच अने पात्रा चे अने अब अन्ने भयों ने एमां टेक सलाम करूचू अशा राखूचू के आरीते जागल वत्तर है अना थी वधर है सारू एमने परिणाम मर्तूरे ते वी आशा राखूचू थेंक थेंक यू वेरी मुच प्रदाना निर्णाय को मना एके वाद प्रोफे स्थाई कहोचे और मैं आपने मुखी दाया ची अप सेंटर स्टेट पच्छो आप आपना विशे आपना विशाई विशे जरनावो और त्यार बाद आप आपनी रजुवात करूचू जी आवाच आवी रहोचे मारो आपना विचारो जरूर रजु करो प्लीज आपना विशे चालो करता पेला मने एक प्रश्णा चे तो एक जरा क्लीर करेलो आपनी साथे आजी बोलो बोलो प्लीज आजे आपनो विशे चे तो एमा मुझवणों प्रतिय लो उपाई मारे के वाना चे अमारा पर आधारी चे तुमने जे ठीक लागे तो उपाई कर्षो तो जगतना कल्यान था जगतना मुझवणों पन कहो अने उपाई पन जणाओ एनो जो तो तमारी पासरी आजी हातों हवेगों भारविशे इस सरुपर छू मंगलम भगवान मिलो मंगलम गौतम प्रभव मंगलम स्तूली बद्राचारिया जहिना धर्मोस्त मंगला मिए पने जहिन धर्मा में चार ह्रुषारसा जहिन घर्मा है और सныब स्तूरी hum प्रभू प्रभू प्रुपता हुए पर आजे आपनों जी विशाही माई आपने लखवाम आवी छे के जहिन दर्मना सिध्धान तो अने मत्यम बर्क्ती मुंझवान तो मारे जेतली समझ माँ आवे छे ए प्रमाणे ए मुंझवालों कदाच एननी आठ्थी अथ्वा समय ने लक्षी न होई सको वाकि सिध्धान तो प्रतियनी मुंझवाल आश आस्त्रमा जेटलों भी समझ माए वोचे क्या ही पड़े भी देखा थे क्या दरेक सिध्धान तो दरेक इंगल थी आपने सो समझ माँ आवे तो बद्दीज रिटे आपने उप्योगी तो मनी जे समझ मा मुंझवाल आवी छे एना विशेहू बात करूँ कि मध्यम वर्गेतले आजना समाज मा मध्यम वर्ग नी जे व्याक्या छे आर्थिक निते थोड़ों विसा तो होई अथ्वा जेन्यों आर्थिक लेवल समाधी दस्टी नीचु होई एने मध्यम शाई गणी सकाए तो एम अर्थिक रोजगारी मेडवामा काठवा पड़तो होई जेना लिदे तेवो तर्मना जे आपड़ा अलग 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 जेक्टर छे एमा तेवो पोतानो समाई उच्वा आपिशक्ता होई ए बने छे पर साथ अने एना लिदे एवू पड़ थाए के तेवो रेग्डूलर जे भगवान ने अपना सास्त्र मां वेक्ति गट मांटे जे आवश्यक प्रणूप्राव करे ली छे जे सिधान तो अमुक जे रोजना रोज करवा आवश्यक किदा छे तेमा तेवो समय ना आपिशक्ता ए बात आपनी बरावर छे पड़ चात्ता पड़ आ सास्त्र अने सास्त्र अने जड़ावे छे कि तम्हें ज्याच्षो न्याथी भी जे इन धर्मना सिधान तो ने फोलोग करी छे तो पहला इमनी समस्यां में एवो होई शके कि आर्थिक समस्यां ने काड़ने कदार तेमनी पासे रेवा माटे अवो मोटू घर ना होए एवी व्यवस्ता जया तेवो अमुक सिधान तो जेमके जैना ना सिधान तो छे अंत्राइपालन ना सिधान छे अमुक एवी जग्या जे अरे तो जे वो एमना घर थी देरासर मंदीर उपाशनी विगेरे दूर होई तेवाने डेली रोज-डोज प्रभु ना दर्शन छे उपात्रदान ने आजू-बाजू-माहोल मा जग्यों लेवी आधनाकान मा फूप मुश्केल छे अर्थिकरी तेख फूप डिफिकल छे तो ए आवा बधा केदाच परी बड़ो तेवो आंची त्रई जाहे ए शक्क्या छे पण जैन हवे हूँ आ मुंजवाण में मारा शोट शब्द माकिति कि आपनी कासे समय मने मर्याद आपेजी आपी छे ए प्रमाणे एमनी मुंजवाण मने आ देखाई रहे छे अनने तेवो आर्थिक रिटे दरेक आपना जेवी सास्त्र मा देखाड़ेला चा अनुश छानो एमा भाग न लए शक्के एमा एवो पोत्तानों आर्थिक खाडो मोट्या उप प्रामालमे न गरी शके. आपन सोटका शप्या प्राढ़ा चे पण आ सास्त्र अनने आ सास्त्र एमा केजिछी चैंके जहिन सासं रूपय उपर आधारीक नाथे गुण ने भाव उपर आधारीक्षि को नने भाव उपर आधारीक्षि आदरेक शासन ना मुल मारे द्रश्टीनित, आप रभून शाहशन अपने आप रभूना धर्मना सिध्धान तो आपने आपने जीवन माँ खुब प्रेम्ति और सहज्टांधी मढी सकते हैं। माँ आपने रोज देरासा नथी आवी शक्तु करें। गरे बेसी ने आप प्रभु नो ध्यान करो ए ध्यान्थी पंड सरस्मजा नी आप प्रभु साथे नू आपनो आदम्यत्य थाई सकता अथवा आप देरासर में रोज चड़ाओ नती लई सकता तो कहीं वार्दो ने देरासर ना खणा ना ना कामों होई जेंके ना थाड़ी प्रभु ना पुष्पनी माडा बनावी त्या मिची बधी वेवस्थाओं में आपने पोता नो समय नो भोग आपने रासर नी के प्रभु नी एक जातनी भग्तिज के वाए ते वो हंडेट परसंद हूं प्रट पने मानुशु विशेश्वा जो आपने संगस्वामी वास परिवार पुबज आर्थिक्री ते पुबज दरीत रहत अनि ते वो पात्थी च गरना आठ्थेक सब्यों हता तो पड़ चत्ता पड़ तेमने प्रभु प्रतियनी एटली सरस्प्रिती हती के रोज देरासरे तो जवानुच के ते वोना संस्कार है तो देरासरे खाली प्रभु ना दर्षने चता अनि एवा भावधिने चोखारो दानों प्रभु ने अरपण करता था के बद्दाने एमनों पच्छी नो उत्रात खबर चे के तेमना लगना बुजरात ना महामंत्री तेशपारजी नी साते थया अनुपमादी ना पुनिया एवा उदाहिमा तेमने देलवाड आगी ना मंदीरो गजा विजु एक सास्त्रा माई एवा पन एक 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 एक्जामपल आपड़े पुनिया श्रावद मों सामब्ले लुचे तेम पते तो हैकतमा भू बोटा सेथ अटा था ता ता यारे एमने परिग्रा परिमाणनी बार समझाने तो तेम अपने विशेष अपाची एमने प्रभू निए विजो धर्मो आपनो सास्त्रा में साध्रमिक बग्ति एपड़े लुचे तो तेमाटे एमने विशेष कमावा करता ओते एक तंद भूच भूच्छ रहें ने विज्यदीव से एमने अश्राविका भूच्छ रहें औने सा साम्जावा मैवु छे तो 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 ताम ए अखा साम्वम ने लुच रहें प्रभू ने एक लीटर दूचे एक किलो मॉच छे कोई पर वस्तु एट वच्छ अपन ऑने प्रभूच रहें तो आपने साम्पन करी दो ए अखा दूच पाक मा एक एक लीटर दूच पन जासे अन आप उपसंवार करीना समापन तरफ जाजों एकाद मिनिट छे आवांदों ने अच्छा अच्छे एले सोट मां मारू जणावानू ए छे के आपड़े जैन धर्मा एवो धर्मा छे एमना सिधान तो एवा छे के नानामाना नानी वेक्पि जो पोते भावती इच्छे तो और जवान जीवन मां अमल करी अन्या जैन धर्मानी उटाना जीवन मां स्रापना करी शक्ये बाकी समाधी दस्टी क्या आवो विचार थातो उय पड़े। पर विचाना करे अने एतला माटे मुझ्वन मुझ्वन नरे पने एक मिठी याद बनी जाई ले इतला माटे नियमा सब्जेक्ट मुक्वाम आवे हो छे कि गणा लोकों नी ये फरियाद छे फरियाद माटे उंडे थी विचारे तो या मुझ्वन रेना इतला माटे जाई भी सही मुझ्वन चेना पर बहुत सरस्त रीते एनी रजुवात करी छे अने आप बहुत सरस्त ह ने एनु समाधान करें से खुब आपर बेन आप अवे आप खेले दिवा से अमें आना पर चर्चा करवाना ची ऊपन हाउस छे जहरे परिशन व्यक्षान माला ना चेला दिवा से क्यारे तमने फरी थी अनि अंदर चांस मल से तमने जोडा वानो अने तमने चर्चा मा भाग तो तमने खास आप जोड़ा जो तमने जोड़ा जो तमने खुब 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 आभार वाईशाली बेन जाई जिने अंदर बद्रेश बाहें आपने समापन तरफ जाईशू यस प्लीज गोएड तो मित्रो आपचो उनों खुब-खुब आभार आजे जे बकर बदाट मित्रों है आजे हमने जे रिते सहकार आपीों छे अने जे रिते पोताना विश्यो ने छणावट करी छे खरकरमें प्रभाविच्ची है किटला है मित्रों है किटलू सुन्दर तैयारी ओपन करियाती अने ए तैयारी बाद आपने आज नी आ वक्तिरुत्वस परधाने विरामा पिये छिया येनु परिणाम आपने आपने आपना ग्रूपनी अंदर ज आजना दीवसना वपोर्ना बाक सुधीमा मली रेशे आवतिकाले सोमभार याने उग्णिसमी तारिके आपने जैन क्वीज करिशू दक्षा बिटा अमें आठ वाग्या थी आज सरू करिए तरीस थी तमें एकदम छिल्ली मिनिटे आवा चो तमें नाम पर नतिनु देव दिख रहा तमें निबंद लखो तमें जे विशाई पर ब सब्सक्राइब करें जालो दक्षे बोलो तुमें उन तमने स्पोटलाइट करूशू सर मारू नाम विकडिया दक्ष चे मूँ जिव विएप सा स्कूल मत यावयो चू विरमाती बेन पकड़ चंसा मूँ ए ग्रुप नो चूने मारो विशेई चे मा बापने बुल्सो नहीं पूलो बले बीजू बदूमा बापने बुल्सो नहीं अगणीत चे उपकार एना एक दी विशर्ष नहीं माता अने पिता मा अने बाप जेवा सब्दोना उच्चर अनु भोवाई अने येमने याद आवताज मन मा येमनू चीत्र खडू थाई जाए अने त्यों करता हासे ए आद आवी चाहिए ज्यारा आपने नान हाता त्यारा आपने भगवानना मंदीरे जता हाता त्यारा आपने काई देखातुनों तो भीड हो अना कारण त्यारा आपने पपा खंबे बेशाडीने देखालता अने एज पपाई आपने दूनिया देखेली एज पपाण आपने आजे वृद्धासं मा मुत्याविये चीए तेथे आपने ते करूनों जये मातानू औने पितानू माक डशन औने टेको मने बणावामा आगलवद्धार्वामा जीवनमा कैक करवा माटेक औने एक आदर्श नागरिक बनवा माटे प्रेरे छे मारी माता आखा दिवस नी ठाकेली होय तो पण मारा नकरा मस्ती मारी दिवस दर्म्यान नी वातो साम्पडे माता तेना अनू बवो होये चे तो पिता अनू बवो ने योगिय दिसामा वालता शिक्वाळो आ धर्ती पर जोई इस्वनना दर्शन करावे चे माता अने पिता एकटा डार रुक्स सम्मान चे जेनी नीचे नू आराम थी चीवू छू अने शाक्षाद भगवनना दर्शन करूछू सूरिय अने चंद्र तारानी जेम पिता सम्मुद्र चे तो माता तेमा रहेला चिपला रुपी चे अने हुँँ ए चिपला नू मोती चू मारे खाली एटलूच के उचे के माता अने पिता ने तर्शोडो नहीं ते आपड़ा भगवान चे अस्तू ते रहाता है ते में सर्णेम बोलो पपा जीनु नाम बोलो दक्षण अने नाम वेकर यां दुक्स रंजे भाई चे वीर में तछर्ण वेकर यां हाँ वीर मती बइन फक्षण सहाड़ा मात पिता यह लिग्स फीर नाम दूट ऑनाट मैं तरह घंक यू वह एक सब्सक्राइब करण विचर नहीं जारए नहीं अपर अनन तरह त्यूंट थिन आपको फर्सक्राइब यह नहीं तो इन तब फ्कार विच्ए नहीं तो चुक्ष कहए बेटां तो प्टाइब बते बोलता था ता अपच्छी मैं बुल तो नो तो अच्छी चला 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 चार देंगे पती क्यों तो अचला मैं चार्ज मा फोन मुई फोटो कोई बार में थेंक यू सार ओके टेंक यू बेरे मच पतने साथ है आपने समय पन करिये चे परिणाम जनारिशू परिती जनावा मागू चुके पोगणिसमी तारीक ना सौम वारे यह आउतिक आले आपने जैन क्वीज करिशू जैन क्वीज मा ए बी सी डी एवा कोई ग्रूप न थी बधाज भाग लाई शक्षे इनने माटे अगाव थी नाम नोदाव्यों होई तो पन भाग लाई शक्षे नाम नोदाव्यों होई तो जैन क्मार कच करवानी रहे शे तो इमा बोड़ी संक्या मां बदा भाग ले एवी अमारी इच्छा छे अने इनी साथे आस पर धनु समापन करवानी रजा लेए बदरेश बाई ना एमना परिवार्यों होई आने व्याक्ष्यान माड़ा मां बदा जुडा जोड़ा जो ए आमंत्रणों में बार आपना आपतार रिया शे नमस्कार नजाई जिनेंद्रा